हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज लूसेंट जी के जी एस के मैराथन क्लास का सेकंड वीडियो है दोस्तों। अगर किसी ने पहला वीडियो नहीं देखा है तो वो चैनल पे जाकर पहला वीडियो देख सकता है। टोटल 5000 से ज़्यादा क्वेश्चन है, तीन वीडियो के अंदर हम आपको कराने के लिए आए हैं आज। तो देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं और पहले कई कई बार एग्जाम्स के अंदर रिपीटेड हैं। चलिए आपके सामने आपका पहला क्वेश्चन है, देश के कुल विद्युत उत्पादन में ताप विद्युत का योगदान कितना है? तो राइट आंसर है सत्तर परसेंट। अगला क्वेश्चन है, तालचेर एवं इन्नौर किसके लिए विख्यात है? तो राइट आंसर है तापीय शक्ति संयंत्रों हेतु। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मुद्रा अल्ट्रा मेगा पावर परियोजना कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है गुजरात के अंदर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एनटीपीसी सिंगरौली कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है उत्तर प्रदेश के अंदर। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, लोकटक शक्ति परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर है मणिपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन है, टनकपुर परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर है उत्तराखंड के अंदर। आगे क्वेश्चन आपके सामने, उत्तराखंड राज्य पूर्णतया किस प्रकार की ऊर्जा पर निर्भर है निर्भर है? तो राइट आंसर है जल विद्युत ऊर्जा के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, बीएआरसी का पूरा नाम क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो है बीएआरसी का पूरा नाम है। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा आप इसको। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बीएआरसी का मुख्यालय कहाँ है? तो राइट आंसर है ट्राम्बे, महाराष्ट्र के अंदर है। अगला क्वेश्चन है, परमाणु शोध के इंदिरा गांधी केंद्र की स्थापना कब व कहाँ की गई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में कलपक्कम चेन्नई के अंदर की गई थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत विश्व का कौन से नंबर का सबसे बड़ा ऊर्जा उत्पादक देश है और यह कुल ऊर्जा का कितना उत्पादन करता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका दोस्तों ग्यारहवा, विश्व का जो ग्यारहवें नंबर पे है ऊर्जा उत्पादक देश में और 2.4 प्रतिशत जो है कुल ऊर्जा <clears throat> जो है उत्पादन करता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, विश्व के सबसे बड़े ऊर्जा उपभोक्ता देश में भारत का कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है इसमें आपका दोस्तों भारत का इसमें छठा स्थान है। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत विश्व की कुल ऊर्जा का कितना प्रतिशत उपभोग करता है? पहले पूछा गया था दोस्तों कितना उत्पादन करता है, अब यह कि कितना इस्तेमाल करता है, उपभोग करता है। 3.7 परसेंट जो विश्व का कुल ऊर्जा का उपभोग करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में ऊर्जा की विकास दर कितने प्रतिशत प्रतिवर्ष है? तो राइट आंसर है 3.6 प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन है, कोयला उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में अमेरिका और चीन के बाद कौन सा है? तो राइट आंसर है इसमें आपका तीसरे नंबर पे है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में कोयले के उत्पादन का कितने प्रतिशत से भी अधिक गैर कोकारी कोयले का उत्पादन होता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका नब्बे प्रतिशत। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कोयले की सर्वाधिक खपत किसमें होती है? तो राइट आंसर है इसमें आपका विद्युत उत्पादन में जो है कोयले की सर्वाधिक खपत होती है। अगला क्वेश्चन है, भारत कोयले का कुछ निर्यात अपने किन समीपवर्ती देशों को करता है? तो राइट आंसर इसमें आपका म्यांमार, श्रीलंका, पाकिस्तान व सिंगापुर को करता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारत अच्छे किस्म का कुकिंग कोयला किस देश से आयात करता है? तो राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया से करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के कुल सिंचित भंडार का कितने प्रतिशत कोयला गोंडवाना काल का है? तो राइट आंसर है इसमें आपका छियानवे प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के कुल उत्पादन का लगभग कितने प्रतिशत भाग गोंडवाना काल के कोयले से प्राप्त होता है? तो राइट आंसर इसमें आपका अट्ठानवे प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में मिलने वाला गोंडवाना काल का कोयला मुख्यतः किस प्रकार का है? तो राइट आंसर है इसमें आपका बिटुमिनस प्रकार का है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कोयला उत्पादन में अग्रणी पांच राज्य कौन कौन से हैं? तो राइट आंसर इसमें आपका झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा, मध्य प्रदेश व आंध्र प्रदेश, ये पांच राज्य हैं दोस्तों कोयला उत्पादन में अग्रणी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, असम में पहली बार 1835 ईस्वी में पेट्रोलियम किस क्षेत्र में मिला था? तो जगह का नाम है दोस्तों माकूम। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, असम में वास्तविक उत्पादन कार्य 1890 ईस्वी में कहां से प्रारंभ हुआ? तो राइट आंसर है इसमें आपका डिगबोई से। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, असम में नाहरकटिया एवं हुगरीजान मोर मोरान का क्षेत्र का तेल पाइपलाइन कहाँ द्वारा कहाँ भेजा जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका नून एवं बरौनी बिहार भेजा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप और ध्यान से अपने इस क्वेश्चन को एक बार देख लीजिएगा। भारत में प्राकृतिक गैस के भंडार कहाँ कहाँ स्थित हैं? तो आंसर है दोस्तों इसमें आपका खंबात की खाड़ी गुजरात के अंदर, अंकलेश्वर गुजरात में, बॉम्बे हाई महाराष्ट्र में, मोराहा में है, नाहरकटिया में है असम के अंदर है ये, नामटिक, निया ओपोंग और लापटांगपंग अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश में है दोस्तों ये। बारामुरी श्रेणी ये त्रिपुरा में है, कांगड़ा हिमाचल प्रदेश में, फिरोजपुर पंजाब में, मदनापुर पश्चिम बंगाल में, नौसर मुरादपुर में, जम्मू कश्मीर <clears throat> तंजावुर और चिकलपेट तमिलनाडु के अंदर। दोस्तों इसे मैं क्लियर कर देता हूँ, आप एक इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसे याद कर लीजिएगा अच्छी तरीके से, भारत में प्राकृतिक गैस के भंडार कहाँ कहाँ स्थित हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, इसमें से आपके बीस क्वेश्चन बन जाएंगे अकेले ही इसी के अंदर से। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अंकलेश्वर किस राज्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है? तो राइट आंसर है गुजरात का। अगला क्वेश्चन है, गुजरात का दूसरा मुख्य तेल क्षेत्र कौन सा है? तो राइट आंसर है इसमें आपका खंबात, ये लुनेर क्षेत्र कहलाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कृष्णा गोदावरी के तटीय क्षेत्रों में प्राकृतिक गैसों के विशाल भंडारों की खोज किसके द्वारा की गई? तो राइट आंसर है इसमें आपका रिलायंस इंडस्ट्री के द्वारा की गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आंध्र प्रदेश राज्य में किन क्षेत्रों में बड़ी मात्रा में प्राकृतिक गैस का उत्पादन हो रहा है? तो राइट आंसर है इसमें आपका रखा, लक्ष्मी और और गोरी क्षेत्र में हो रहा है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के कुल ऊर्जा संसाधन में प्राकृतिक गैस का योगदान कितना है? तो राइट आंसर इसमें आपका 9 से 10 प्रतिशत है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, वर्तमान में भारत अपनी आवश्यकता का लगभग कितने प्रतिशत पेट्रोलियम एवं पेट्रोलियम उत्पादकों का आयात करता है, यानी कि विदेश से मंगाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका 70 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सौर ऊर्जा के दोहन के लिए सरकार ने Jawaharlal Nehru national solar mission की शुरुआत कब की? तो राइट आंसर है 11 जनवरी 2009 में। अगला क्वेश्चन, भारत में कुल क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत भाग बोया गया क्षेत्र है? तो राइट आंसर है इसमें आपका सैंतालीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, भारत की कृषि सबसे अधिक किस पर निर्भर होती है? तो राइट आंसर है इसमें आपका वर्षा पर निर्भर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, जो फसल अक्टूबर में बोई जाती है और अप्रैल में काटी जाती है वह क्या कहलाती है? तो दोस्तों रबी की फसल कहलाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जामों के अंदर रिपीटेड है, हर साल किसी न किसी एग्जाम में ज़रूर पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जो फसल जुलाई में बोई जाती है और अक्टूबर में काटी जाती है वह कौन सी फसल होती है? तो राइट आंसर है खरीफ की फसल होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जो फसल रबी और खरीफ की फसल के बीच की फसल के बीच तैयार की जाती है वह कौन सी है? तो राइट आंसर है वो जायद की फसल होती है दोस्तों। रफ़ी की रबी की फसल और खरीफ की फसल के बीच का जो वक्त होता है उसमें जो तैयार की जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, खरीफ की फसल कौन कौन सी है? तो राइट आंसर है इसमें आपका ज्वार, बाजरा, मक्का, चावल और तिल जो है ये खरीफ की फसल है। अगला क्वेश्चन, रबी की फसल कौन कौन सी है? तो राइट आंसर है इसमें आपका गेहूं, चना, जौ, मटर, सरसों और आलू की जो फसल है ये रबी की फसल है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जायद की फसल कौन कौन सी है? तो राइट आंसर है इसमें आपका खरबूजा, ककड़ी, खीरा, ये जायद की फसल है। अगला क्वेश्चन है, नकदी की फसल कौन सी है? तो राइट आंसर है चावल जो है नकदी की फसल है। ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, किस क्षेत्र को चावल का कटोरा कहा जाता है? तो राइट आंसर है कृष्णा और गोदावरी के जो क्षेत्र हैं इन्हें चावल का कटोरा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे अधिक खाद्यान्न उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे अधिक कौन सी फसल उगाई जाती है? तो राइट आंसर है इसमें आपका धान। धान की जो फसल है सबसे अधिक उगाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ का जो वक्त है ये हरित क्रांति के जनक के रूप में माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक माना जाता है और हरित हरित क्रांति जो स्टार्ट हुई थी उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ के बीच हुई थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भरता लेके आना, यह हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति किस फसल पर सबसे अधिक उपयोगी रही? तो राइट आंसर है गेहूं और चावल के ऊपर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस राज्य को भारत का धान्य भंडार कहा जाता है? तो राइट आंसर है पंजाब को। अगला क्वेश्चन है, सब्जी उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है इसमें आपका द्वितीय स्थान है, यानी कि सेकंड नंबर पे है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, फल उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो ये भी द्वितीय स्थान है। अगला क्वेश्चन है, नीली क्रांति का संबंध किस उद्योग से है? तो राइट आंसर है मत्स्य उद्योग से है, यानी कि मछलियों के उद्योग से जो है नीली नाली क्रांति का संबंध है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, श्वेत क्रांति का संबंध किस उद्योग से है? तो राइट आंसर है इसमें आपका दुग्ध उद्योग से जो है श्वेत क्रांति का संबंध है, यानी कि दूध उत्पादन से, दूध के उत्पादन से। अगला क्वेश्चन है, सुनहरी क्रांति किस फसल से संबंधित रखती है? तो राइट आंसर है बागवानी व शहद उत्पादन से। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, गोल क्रांति किसके लिए चलाई गई? तो राइट आंसर है आलू उत्पादन के लिए जो है गोल क्रांति चलाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, कौन सी क्रांति से संबंधित नहीं है? तो कृष्णा क्रांति जो है ये क्रांति से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका झींगा उत्पादन से जो है गुलाबी क्रांति संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल कार्यशील जनसंख्या का कितना प्रतिशत भाग कृषि में लगा हुआ है? तो राइट आंसर है चौंसठ पॉइंट फाइव परसेंट। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, नीलगिरी की पहाड़ी क्षेत्रों में कौन सी फसल उगाई जाती है? तो राइट आंसर है कॉफ़ी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो राइट आंसर है नागपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अंगूरों की खेती के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर है नासिक। अगला क्वेश्चन है, मूंगफली भारत में सबसे अधिक किस राज्य में उगाई जाती है? तो राइट आंसर है गुजरात के अंदर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, चावल का उत्पादन सर्वाधिक किस राज्य में होता है? तो राइट आंसर है पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में गेहूं की खेती नहीं होती? तो राइट आंसर है तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किस फसल की कटाई व बुआई में सबसे अधिक समय लगता है? तो राइट आंसर है गन्ने की फसल में। अगला क्वेश्चन है, तिलहन प्रौद्योगिकी मिशन की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासी के अंदर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत का उर्वरक उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है तीसरा। अगला क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान में भारत के संकल घरेलू उत्पादन में कृषि व सब क्षेत्र का योगदान कितना है? तो राइट आंसर है तेरह पॉइंट सिक्सटी सेवन प्रतिशत है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, मूंगफली में दाने का औसत प्रतिशत कितना होता है? तो राइट आंसर है सत्तर प्रतिशत जो है मूंगफली में दाने का औसत प्रतिशत होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इस बात का। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय शुष्क भूमि खेती अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है हैदराबाद के अंदर। अगला क्वेश्चन, मक्का की खेती किस मौसम में की जाती है? तो राइट आंसर है खरीफ के मौसम में। अगला क्वेश्चन है, दुग्ध उत्पादन में श्वेत क्रांति लाने का श्रेय किसे जाता है? तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन को जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, दुग्ध उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है प्रथम स्थान है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा की जाती है? तो राइट आंसर है दार्जिलिंग में पैदा की जाती है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस फसल के लिए पानी की अधिकतम आवश्यकता है किंतु जमाव नहीं? तो राइट आंसर है चाय के लिए। अगला क्वेश्चन है, काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर है केरल जो है काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। अगला क्वेश्चन है, रेशे वाली फसलें कौन सी होती हैं? तो राइट आंसर है कपास, जूट, सन की जो फसल होती हैं ये रेशे वाली फसलें होती हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में लंबे रेशे के कपास का आयात मुख्यतः कहाँ से होता है? तो राइट आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका से होता है, यानी कि यूएसए से। अगला क्वेश्चन है, दलहन उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य सबसे आगे है? तो राइट आंसर है राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ जलीय मछली का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर है पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने, तंबाकू उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा राज्य है, कौन से नंबर पे है? तो राइट आंसर में इसमें आपका तीसरे नंबर पे। अगला क्वेश्चन है, भारत के जूट का उत्पादन क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? तो पश्चिम बंगाल जो है जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राज्य है जहाँ पर जूट का उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर है मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, नारियल उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है प्रथम स्थान है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, हरित क्रांति के फलस्वरूप देश में कुल खाद्यान्न में किसकी उत्पादकता में कमी आई? तो राइट आंसर है दलहन एवं मोटा अनाज। अगला क्वेश्चन है, शुष्क भूमि के लिए सबसे अच्छी फसलें कौन सी हैं? तो राइट आंसर है मूंगफली। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, झूम क्या है? तो राइट आंसर है कृषि का एक तरीका है, इसे झूम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बड़े पैमाने पर जूट की खेती किस नदी क्षेत्र में की जाती है? तो राइट आंसर है हुगली नदी क्षेत्र में की जाती है। आगे क्वेश्चन आपके सामने, केसर का सबसे अधिक मात्रा में कहाँ पैदा होता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका कश्मीर में। अगला क्वेश्चन है, कृषि को उद्योग का दर्जा देने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर है महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी? तो राइट आंसर है राज समिति ने। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल कितने बंदरगाह हैं? तो राइट आंसर है तेरह बड़े बंदरगाह हैं और 200 छोटे बंदरगाह हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कहाँ है? तो राइट आंसर है मुंबई के अंदर है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का कितने प्रतिशत व्यापार समुद्री मार्ग द्वारा होता है? तो राइट आंसर है पिचानवे प्रतिशत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा आप इसका। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो राइट आंसर है मुंबई। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? तो राइट आंसर है गंगावरम बंदरगाह, आंध्र प्रदेश जो भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा बंदरगाह मुक्त व्यापार क्षेत्र में है? तो राइट आंसर है कांडला। अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा बंदरगाह ज्वारीय है? तो राइट आंसर है इसमें आपका कांडला। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मामा आरगाओ पतन कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है इसमें गोवा के अंदर। अगला क्वेश्चन, भारत का निगमीकृत बंदरगाह कौन सा है? तो राइट आंसर है ओडिशा में। अगला क्वेश्चन है, डॉल्फिन नोज नामक चट्टान के पीछे कौन सा बंदरगाह है? तो राइट आंसर है आपका विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश का बंदरगाह है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा बंदरगाह भारतीय समुद्रिक व्यापार का पूर्वी द्वार कहलाता है? तो राइट आंसर है कोलकाता का हल्दिया बंदरगाह। अगला क्वेश्चन आपका सामने, भारत के पूर्वी तट पर कौन सा प्राकृतिक बंदरगाह है? तो राइट आंसर है इसमें आपका विशाखापट्टनम बंदरगाह। अगला क्वेश्चन है, बंदरगाह वाला नगर किसे कहा जाता है? तो मंगलोर को जो है बंदरगाह वाला नगर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, कौन सा बंदरगाह जुआरी नदी की एशुअरी पर स्थित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका मार्मा गांव बंदरगाह। अगला क्वेश्चन है, नहावा शेवा बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो मुंबई के अंदर जो है नहावा शेवा बंदरगाह स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत के पूर्वी तट पर सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह कौन सा है? तो राइट आंसर है इसमें आपका विशाखापट्टनम बंदरगाह आंध्र प्रदेश के अंदर। अगला क्वेश्चन है, सेतु समुद्रम परियोजना किसे जोड़ती है? तो राइट आंसर है मन्नार की खाड़ी व पाक जल डमरू मध्य को। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हिंदुस्तान शिपयार्ड कहाँ है? तो राइट आंसर है इसमें आपका विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में जो है हिंदुस्तान शिपयार्ड है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, भारत में वायु परिवहन का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है 1912 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवा कहाँ से कहाँ तक प्रारंभ की गई? तो राइट आंसर है इसमें आपका कराची से चेन्नई तक प्रारंभ की गई थी, जो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवा थी कराची से चेन्नई तक। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व की प्रथम हवाई डाक सेवा कब प्रारंभ हुई? तो राइट आंसर है इसमें आपका 1911 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर प्रथम हवाई डाक सेवा प्रारंभ की? तो राइट आंसर इसमें आपका इलाहाबाद और नैनी के मध्य। अगला क्वेश्चन है, भारत में एयर इंडिया की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में भारत में एयर इंडिया की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, भारत में इंडियन एयरलाइंस की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस का विलय कब हुआ? तो राइट आंसर है 2010 ईस्वी के अंदर। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी कहाँ है? तो राइट आंसर है फुर्सतगंज उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला निजी क्षेत्र का अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो राइट आंसर है कोलकाता में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर इसमें आपका जून उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा है? तो राइट आंसर है इसमें आपका त्रिवेंद्रम। अगला क्वेश्चन आपके सामने, राष्ट्रीय हवाई अड्डा प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है इसमें आपका जून उन्नीस सौ छियासी में। अगला क्वेश्चन है, पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ पिचासी को। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, Rajiv Gandhi national flying institute किस राज्य में है? तो राइट आंसर है महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे अधिक डाकघर किस देश में है? तो राइट आंसर है भारत के अंदर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में लगभग कितने डाकघर हैं? तो राइट आंसर इसमें आपका लगभग डेढ़ लाख डाकघर हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल डाकघरों का कितना प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्र में है? तो राइट आंसर है 89 प्रतिशत। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में सार्वजनिक डाक सेवा कब प्रारंभ हुई? तो राइट आंसर है अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान डाक विभाग की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है अक्टूबर अठारह सौ चौवन ईस्वी में। आगे क्वेश्चन आपके सामने, भारत में प्रथम डाक टिकट किस गवर्नर जनरल के शासन में शुरू किया गया? तो राइट आंसर इसमें आपका लॉर्ड डलहौजी। आगे क्वेश्चन आपके सामने, भारत में पहला डाक टिकट कब मुद्रित हुआ? तो राइट आंसर है अठारह सौ चौवन में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, डाकघर बचत योजना कब प्रारंभ हुई? तो राइट आंसर है अठारह सौ पिचासी में। आगे क्वेश्चन आपके सामने, भारत में डाक सूचकांक प्रणाली पिन कोड प्रणाली का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, भारत में स्पीड पोस्ट सेवा कब प्रारंभ हुई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में टेलीकॉम मिशन की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है इसमें आपका एक अप्रैल उन्नीस सौ छियासी। अगला क्वेश्चन, भारत में विदेश संचार निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ अट्ठासी में। आगे क्वेश्चन आपके सामने, भारत में मनी ऑर्डर सेवा का प्रारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है चौदह जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को। अगला क्वेश्चन है, भारत में कितने पिन कोड जोन है? तो राइट आंसर है इसमें आपका नौ पिन कोड जोन है भारत के अंदर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ग्रीन चैनल क्या है? तो राइट आंसर है स्थानीय पत्रों के लिए डाक सेवा जो एक ग्रीन चैनल है। अगला क्वेश्चन है, डाक सूचकांक में कुल कितनी संख्या होती है? तो राइट आंसर है छः संख्या होती है। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में एसटीडी सेवा कब प्रारंभ हुई? तो राइट आंसर है 1960 में। अगला क्वेश्चन है, पहली एसटीडी सेवा किन दो नगरों के मध्य प्रारंभ हुई? तो राइट आंसर है लखनऊ और कानपुर के मध्य। आगे क्वेश्चन आपके सामने, विश्व की सड़कों के आधार पर भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है तीसरा स्थान है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल सड़कों की लंबाई कितनी है? तो राइट आंसर है इसमें आपका चौवालीस लाख किलोमीटर से ज़्यादा जो भारत में सड़कों की लंबाई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोनों के दोनों ये। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में सड़क परिवहन का योगदान कितने प्रतिशत है? तो राइट आंसर है इसमें आपका 80 प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में सबसे अधिक पक्की सड़कें हैं? तो महाराष्ट्र और तमिलनाडु में जो है सबसे अधिक पक्की सड़कें हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग सबसे अधिक है? तो राइट आंसर है उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भारत राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल संख्या कितनी है? तो राइट आंसर इसमें आपका सत्तर हज़ार नौ सौ चौंतीस किलोमीटर जो है भारत में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई की है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, देश में कुल सड़कों की लंबाई में राष्ट्रीय राजमार्ग का योगदान कितना है? तो राइट आंसर इसमें आपका 1.7 प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो राइट आंसर है एन एच सेवन। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजमार्ग सात कितने राज्यों से होकर गुजरता है, होकर जाता है? तो राइट आंसर इसमें आपका छह राज्यों से होकर। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे ऊंचाई पर कौन सी सड़क है? तो मनाली लेह में, ये भारत के अंदर है, ये विश्व में सबसे ऊंचाई पर जो सड़क है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किन राष्ट्रीय राजमार्गों को मिलाकर ग्रांड ट्रंक रोड कहा जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक और दो को मिलाकर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, grand trunk road GT road वर्तमान में किन नगरों के मध्य है? तो राइट आंसर है अमृतसर से कलकत्ता के मध्य है। अगला क्वेश्चन है, ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई? तो राइट आंसर है शेरशाह सूरी ने जो है ग्रांड ट्रंक रोड बनवाई थी। अगला क्वेश्चन है, पहले ग्रांड ट्रंक रोड कहाँ से कहाँ तक थी? तो राइट आंसर है इसमें आपका कलकत्ता से लाहौर तक थी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय राजमार्ग किसे जोड़ते हैं? तो राइट आंसर है व्यापार केंद्रों और राज्यों की राजधानी को जोड़ते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पूर्व पश्चिम व उत्तर दक्षिण राजमार्ग एक दूसरे को किस स्थान पर काटते हैं? तो राइट आंसर है झांसी के अंदर काटते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है सड़कों से संबंधित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लाहौर दिल्ली बस सेवा क्या कहलाती है? तो राइट आंसर है सदा ए सर, सरहद कहलाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये।
राइट आंसर है इसका सदा है सरहद। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में कच्ची सड़कें सबसे अधिक हैं? तो राइट आंसर है ओडिशा के अंदर। अगला क्वेश्चन है, काराकोरम राजमार्ग किसे जोड़ता है? तो राइट आंसर है पाकिस्तान और अफगानिस्तान को जोड़ता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक की लंबाई कितनी है? तो राइट आंसर है 1226 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात की लंबाई कितनी है? तो राइट राइट आंसर इसमें आपका दो हज़ार तीन सौ उनहत्तर किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात कहाँ से कहाँ तक जाता है? तो राइट आंसर है वाराणसी से लेकर कन्याकुमारी तक जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या से जवाहर सुरंग स्थित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या वन ए पे जो है जवाहर सुरंग स्थित है। अगला क्वेश्चन है, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के अंतर्गत जिन राष्ट्रीय राजमार्गों द्वारा चार महानगरों को जोड़ा जाता है उनकी कुल लंबाई कितनी है? तो राइट आंसर है 5846 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सड़क निर्माण में निजी भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने कौन सी नीति अपनाई? तो राइट आंसर है इसमें आपका बनाओ, चलाओ और हस्तांतरित करो की नीति अपनाई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सीसा सड़क संगठन की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है इसमें आपका 1960 में। अगला क्वेश्चन है, महबूब महबूब उल हक के सहयोगी कौन थे? तो राइट आंसर है इसमें आपका ए के सेन तथा सिंगर हंस जो है ये महबूब उल हक के सहयोगी थे। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक की अवधारणा का प्रतिपादन कब किया गया? तो राइट आंसर है 1990 में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, मानव विकास सूचकांक में कौन कौन से सूचकांक शामिल किए गए? तो राइट आंसर है इसमें आपका जीवन प्रत्याशा सूचकांक, शिक्षा सूचकांक तथा संकल घरेलू उत्पादन सूचकांक। अगला क्वेश्चन आपके सामने, आर्थिक समृद्धि दर क्या है? तो राइट आंसर इसमें आपका संकल घरेलू उत्पादन जीडीपी में परिवर्तन, ये आर्थिक समृद्धि दर है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक विकास दर क्या है? तो राइट आंसर इसमें आपका निबल राष्ट्रीय उत्पादन एनएनपी में परिवर्तन की दर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में क्या शामिल है? तो राइट आंसर इसमें आपका कृषि तथा पशुपालन, वन उद्योग तथा लट्ठे बनाना, मछली पालन और खनन और उत्खनन, ये शामिल है दोस्तों भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा आप इसका। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र में क्या शामिल है? तो राइट आंसर इसमें आपका परिवहन व संचार, व्यापार, होटल तथा जलपान गृह, बैंक तथा बीमा, स्थावर संपदा, आवास गृहों का स्वामित्व तथा व्यावसायिक सेवाएं, सार्वजनिक सेवाएं व अन्य सेवाएं। दोस्तों मैं इसे क्लियर कर देता हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके एक बार इसे याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, उन्नीस सौ पचास इक्यावन और उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के बीच भारतीय अर्थव्यवस्था की दर क्या रही? तो राइट आंसर है 4.1 प्रतिशत रही। अगला क्वेश्चन है आपके सामने। दोस्तों, पूरा इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो को कम से कम अपने 10 दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करना ताकि उन्हें भी इसका बेनिफिट मिल सके। दोस्तों, हम आपसे कोई चार्ज नहीं लेते हैं, हम आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं। ये वीडियो मैं जिस टाइम बना रहा हूँ ये रात के साढ़े तीन बजे का टाइम है और सर्दी का समय है इस समय, जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य जो है मेरा यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं वीडियो को देख सकें और अपनी तैयारी अच्छी तरीके से कर सकें। दोस्तों, आप इतना तो कर ही सकते हैं कि अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर कर दें, एक वीडियो पे लाइक करें, एक अच्छा सा कमेंट करें। आपका एक कमेंट जो है हमारे लिए एनर्जी ड्रिंक का काम करता है। आपके कमेंट से हमें जो है एक ऊर्जा मिलती है कि आगे भी हमें काम करना चाहिए। ठीक है, आप कमेंट नहीं करते हैं तो हमें अच्छा नहीं लगता है। आप कमेंट ज़रूर किया कीजिए वीडियो के ऊपर। आप हमें ये बताएं आप कहाँ से हमारा वीडियो देख रहे हैं, आपको वीडियो कैसा लगा, कुछ अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप वो भी पूछ सकते हैं कमेंट करके। आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें। मेरे दो चैनल हैं, भारत जी के स्टडी और GK NEW POINT, दोनों को ही सब्सक्राइब कर लें, दोनों पर रोज़ाना जीके की वीडियो आती है। दोस्तों, हम सभी वो क्वेश्चन लेके आते हैं जो पहले एग्जाम्स के अंदर रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं। एक हज़ार क्वेश्चन का या पाँच हज़ार क्वेश्चन का वीडियो बनाना आसान काम नहीं होता, इसके लिए बहुत ही मेहनत चाहिए होती है, बहुत ही ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती है, आसान नहीं होता दोस्तों। गला सूख जाता है, कुछ वर्ड बोलने में दिक्कत आने लगती है गला सूखने की वजह से, तो बहुत सारी बातें होती। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आप समझ सकते हो इस चीज़ को मुझसे ज़्यादा। तो अगला क्वेश्चन है आपके सामने, उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे और दो हज़ार ग्यारह बारह के बीच भारतीय अर्थव्यवस्था की दर क्या रही? तो राइट आंसर है 6.9 प्रतिशत रही। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में आर्थिक नियोजन की अवधारणा किस देश के मॉडल पर आधारित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका सोवियत संघ। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आर्थिक नियोजन की अवधारणा को विकसित करने का श्रेय किस देश को दिया जाता है? तो राइट आंसर है सोवियत संघ। अगला क्वेश्चन है, सोवियत संघ में पहली बार प्रथम पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ अट्ठाईस में। दोस्तों, ये सोवियत संघ की बात हो रही है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक नियोजन प्रणाली शुरू करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका सर विश्वेश्वरैया को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था प्लानेट इकोनॉमी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी? तो राइट आंसर है आपका सर विश्वेश्वरैया ने लिखी थी दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आर्थिक नियोजन से संबंधित बम्बई योजना कब सामने आई? तो राइट आंसर है जनवरी 1944 में। अगला क्वेश्चन है, बम्बई योजना कितने वर्षीय थी? तो राइट आंसर है ये पंद्रह वर्षीय योजना थी बम्बई योजना जो थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, मूलतः साम्यवादी सिद्धांतों पर आधारित जन योजना का सृजन किसने किया था? तो राइट आंसर इसमें आपका एम एन राय ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, दस वर्षीय जन योजना को कब प्रस्तुत किया गया? तो राइट आंसर है 1944 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, गांधी जी के आर्थिक दर्शन पर आधारित गांधीवादी योजना को कब प्रस्तुत किया? तो राइट आंसर है अप्रैल 1944 में। अगला क्वेश्चन है, गांधीवादी योजना का सृजन किसने किया था? तो राइट आंसर है इसमें आपका मन्ना राय रायण ने। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके सामने, स्वतंत्र भारत की पहली औद्योगिक नीति कब घोषित की गई? तो राइट आंसर है 1948 में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, औद्योगिक विकास एवं नियमन अधिनियम कब पारित किया गया, जिसका उद्देश्य उद्योगों का नियोजित विकास एवं नियमन करना था? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ इक्यावन में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अहिंसात्मक ढंग से शोषण विहीन समाज की स्थापना के मुख्य उद्देश्य वाली सर्वोदय योजना का प्रकाशन कब हुआ? तो राइट आंसर है तीस जनवरी 1950 को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सर्वोदय योजना का विकास किसने किया? तो राइट आंसर है जयप्रकाश नारायण। अगला क्वेश्चन है, कोलंबो योजना की अवधि क्या थी? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक जो है कोलंबो योजना की अवधि थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग किस तरह की संस्था है? तो राइट आंसर है इसमें आपका अर्ध संवैधानिक राजनीतिक संस्था है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो राइट आंसर है इसमें आपका डो डोमर समवर्ती मॉडल के ऊपर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अगला क्वेश्चन, प्रथम पंचवर्षीय योजना की समयावधि क्या थी? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन के बीच में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का काल क्या था? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो राइट आंसर है इसमें आपका पीसी महालनोबिस मॉडल के ऊपर आधारित थी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में कौन कौन से इस्पात संयंत्रों की स्थापना हुई? तो राइट आंसर है राउरकेला उड़ीसा, भिलाई छत्तीसगढ़, विद दुर्गापुर पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री तथा चितरंजन लोकोमोटिव्स की स्थापना किस योजना के दौरान हुई? तो राइट आंसर है द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान। अगला क्वेश्चन है, तीसरी पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक। अगला क्वेश्चन है, तीसरी पंचवर्षीय योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर है इसमें आपका अर्थव्यवस्था को स्वावलंबी व स्वयं स्फूर्ति बनाना। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस पंचवर्षीय योजना की विफलता के कारण तीन वर्ष तक यो, योजना अवकाश रहा? तो राइट आंसर है तीसरी पंचवर्षीय योजना। अगला क्वेश्चन है, वार्षिक योजनाएं किन वर्षों में लागू की गई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस उनहत्तर तक। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान कृषि क्षेत्र में हरित क्रांति का आरंभ हुआ? तो राइट आंसर है इसमें आपका किसी भी योजना के दौरान नहीं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कृषि क्षेत्र में हरित क्रांति का आरंभ कब हुआ? तो राइट आंसर इसमें आपका उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में योजना अवकाश के दौरान। अगला क्वेश्चन है, चौथी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या रही? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच में। अगला क्वेश्चन है, चौथी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो राइट आंसर इसमें आपका ओपन कंसिस्टेंसी मॉडल के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ओपन कंसिस्टेंसी मॉडल किसने तैयार किया? तो राइट आंसर है इसमें आपका अशोक रुद्र तथा एलन एस मात्रे ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, चौथी पंचवर्षीय योजना का मूल उद्देश्य क्या है? तो राइट आंसर इसमें आपका स्थिरता के साथ आर्थिक विकास और आत्मनिर्भर की प्राप्ति। अगला क्वेश्चन आपके सामने, चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण एमआरटीपी अधिनियम तथा बफर स्टॉक की धारणा किस योजना के दौरान लागू हुई? तो राइट आंसर है चौथी योजना के दौरान। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बैंकों को राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका चौदह बैंकों का जो राष्ट्रीयकरण था उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, गरीबी हटाओ का नारा सर्वप्रथम किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका पांचवी पंचवर्षीय योजना में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पांचवी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ चौहत्तर से उनासी तक। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पांचवी पंचवर्षीय योजना कब समाप्त कर दी गई? तो राइट आंसर इसमें आपका उन्नीस सौ अठहत्तर में ही समाप्त कर दी गई थी। इसका जो टाइम था उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी तक का था, तो मगर ये एक साल पहले ही समाप्त कर दी गई थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किस सरकार ने पांचवी पंचवर्षीय योजना को समय से एक वर्ष पूर्व ही समाप्त घोषित कर दिया था? तो राइट आंसर इसमें आपका जनता पार्टी सरकार ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जनता पार्टी सरकार द्वारा पेश छठी पंचवर्षीय योजना को क्या नाम दिया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका अनवरत योजना यानी कि रोलिंग प्लान। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, रोलिंग प्लान को भारत में लागू करवाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका डी टी लकड़वाला को, डी टी लकड़ावाला। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस सरकार ने देश में विकेंद्रित नियोजन की धारणा को लागू किया? तो राइट आंसर है जनता पार्टी सरकार। अगला क्वेश्चन है, छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या निश्चित की गई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ तिरासी तक। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले किस बैंक की स्थापना की गई? तो राइट आंसर है बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना कब की गई? तो सत्रह सौ सत्तर में की गई थी बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, बैंक ऑफ बंगाल की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है अट्ठारह सौ छह के अंदर। अगला क्वेश्चन है, बैंक ऑफ बॉम्बे की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है अट्ठारह सौ चालीस के अंदर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, बैंक ऑफ मद्रास की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है 1843 में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, bank of Madras, bank of Bombay व बैंक ऑफ बंगाल को आपस में विलय करने करके किस बैंक की स्थापना की गई? तो राइट आंसर है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है 1921 में। अगला क्वेश्चन है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो राइट आंसर है 1955 में। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को नया नाम क्या दिया गया? तो राइट आंसर है भारतीय स्टेट बैंक। दोस्तों जो आज का भारतीय स्टेट स्टेट बैंक है, आपके समझ में आ गया होगा कहाँ से भारतीय स्टेट बैंक पैदा हुआ है। तीन बैंकों का विलय हुआ इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया में और बाद में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को क्या कर दिया गया? भारतीय स्टेट बैंक बना दिया गया। अगला क्वेश्चन आपके सामने, इलाहाबाद बैंक की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। आगे क्वेश्चन आपके सामने, भारतीयों द्वारा संचालित पहला बैंक कौन सा था? तो राइट आंसर है इसमें आपका अवध कमर्शियल बैंक जो है भारतीयों द्वारा संचालित पहला बैंक था। अगला क्वेश्चन है, अवध कमर्शियल बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो राइट आंसर है अठारह सौ इक्यासी में। आगे क्वेश्चन आपके सामने, पूर्ण रूपेण भारतीयों का पहला बैंक कौन सा था? तो राइट आंसर है पंजाब नेशनल बैंक। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने कार्य करना कब शुरू किया? तो राइट आंसर है 1 अप्रैल 1935 से जो भारतीय रिजर्व बैंक ने कार्य करना शुरू कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय बैंकिंग अधिनियम कब पारित कब किया गया? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ उनचास में। अगला क्वेश्चन है, बड़े व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो राइट आंसर है 1980 में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय रिजर्व बैंक की दूसरी अनुसूची में सम्मिलित बैंकों को, बैंकों को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर इसमें आपका अनुसूचित बैंक कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर निजी क्षेत्र में बैंक स्थापित करने की अनुमति प्रदान कर दी गई? तो राइट आंसर है आपका नर्स नरसिम्हन समिति के आधार पर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, देश का पहला तैरता एटीएम कहाँ स्थापित किया गया? तो राइट आंसर है कोच्चि के अंदर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, बैंकों के ग्राहकों की शिकायतों का निदान कराने के लिए बैंकिंग लोकपाल योजना कब लागू की गई? तो राइट आंसर इसमें आपका 14 जून 1955 में लागू की गई, पिचानवे में लागू की गई थी, सॉरी दोस्तों, 14 जून उन्नीस सौ पचानवे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय रिजर्व बैंक ने कब तक पाकिस्तान के लिए भी केंद्रीय बैंक के रूप में कार्य किया? तो राइट आंसर है 30 जून 1948 तक। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक में एक गवर्नर के अलावा कितने डिप्टी गवर्नर होते हैं? तो 4 डिप्टी गवर्नर होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा।
रिजर्व बैंक अधिकतम किस मूल्यवर्ग तक के बैंक नोट जारी कर सकता है? तो राइट आंसर इसमें आपका दस हज़ार रुपये तक का मूल्य का नोट छाप सकता है रिजर्व बैंक। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक अधिकतम किस मूल्यवर्ग तक के सिक्के जारी कर सकता है? तो एक हज़ार रुपये तक का जो है सिक्के भी जारी कर सकता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है तीन फरवरी उन्नीस सौ पचानवे को। अगला क्वेश्चन है, उस दर को क्या कहते हैं जिस पर केंद्रीय बैंक प्रथम श्रेणी तथा अनुमोदित उद्योग का जमानत के आधार पर देश में वाणिज्यिक बैंकों को ऋण प्रदान करता है? तो राइट आंसर है इसमें आपको बैंक दर कहा जाता है उसे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, प्रत्येक अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को अपने जमा का एक निश्चित अंश भारतीय रिजर्व बैंक के पास नकद रूप में रखना अनिवार्य होता है, उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका नकद आरक्षित अनुपात कहते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय साख परिषद की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर इसमें आपका 22 दिसंबर 1977 को की गई थी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय ऋण गारंटी निगम की योजना इसकी इस निगम की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है 1971 के अंदर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, <clears throat> भारतीय ऋण गारंटी निगम का नाम बदलकर जमा राशि बीमा एवं ऋण गारंटी निगम यानी कि डी आई सी जी एस कब किया गया? तो राइट आंसर है 1978 के अंदर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय रिजर्व बैंक ने बचत बैंक खातों पर ब्याज दरों का विनियमन कब समाप्त कर दिया? तो राइट आंसर है 25 अक्टूबर 2011 को समाप्त कर दिया था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय स्टेट बैंक के सहयोगी बैंक वर्तमान में कितने हैं? तो राइट आंसर है पाँच बैंक हैं सहयोगी जो भारतीय स्टेट बैंक के हैं इस समय। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय स्टेट बैंक के सहयोगी बैंक कौन कौन से हैं? तो राइट आंसर है दोस्तों इसमें आपका State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Hyderabad, State Bank of Indore, State Bank of Patiala और स्टेट बैंक ऑफ मैसूर। ये भारतीय स्टेट बैंक के सहयोगी बैंक हैं। मैं इसे क्लियर कर देता हूँ, आप एक बार इसे देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय स्टेट बैंक के किन सहयोगी बैंकों के उसमें विलय कर दिया गया है? तो राइट आंसर इसमें आपका स्टे, स्टेट बैंक ऑफ सौराष्ट्र और स्टेट बैंक ऑफ इंदौर का जो है विलय कर दिया गया है भारतीय स्टेट बैंक में। अगला क्वेश्चन है, national electronic funds transfer NEFT देश में कब शुरू की गई? तो राइट आंसर है इसमें आपका अक्टूबर 2005 में शुरू की गई थी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय प्रतिभूति व्यापार निगम की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ चौरानवे में। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली depository national securities depository limited NSDL की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है 8 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को। अगला क्वेश्चन है, देश की दूसरी depository central depository service limited CDSL की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में। अगला क्वेश्चन है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का पहले नाम क्या था? तो राइट आंसर है इसमें आपका the native share and stock brokers association. दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों ये ध्यान रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज द्वारा सूचकांक यानी सेंसेक्स कब शुरू किया गया? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासी सतासी में। अगला क्वेश्चन है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सूचकांक कितने शेयरों के मूल्यों पर आधारित है? तो राइट आंसर है तीस शेयरों के मूल्य पर आधारित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है बारह अप्रैल उन्नीस सौ अठासी को की गई। अगला क्वेश्चन है, सेबी की संवैधानिक संस्था का दर्जा कब प्रदान किया गया? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ बयानवे में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मुद्रा रुपये के प्रतीक चिन्ह का अनुमोदन सरकार ने कब किया? तो राइट आंसर है पंद्रह जुलाई दो हज़ार दस को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, डाक सामग्री, डाक टिकट, जुडिशियल एवं नॉन जुडिशियल स्टाम्प, भारतीय रिजर्व बैंक और भारतीय स्टेट बैंक के चेक, बॉन्ड, एनएससी, किसान विकास पत्र, पोस्टल ऑर्डर, पासपोर्ट, सुरक्षा दस्तावेजों और प्रोमिसरी नोट कहाँ छापे जाते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका इंडिया सिक्योरिटी प्रेस में छापे जाते हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लियर कर देता हूँ, आप एक बार इसे देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इंडिया सिक्योरिटी प्रेस कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका नासिक रोड महाराष्ट्र में स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पाँच, दस, पचास, सौ, पाँच सौ तथा एक हज़ार रुपये के बैंक नोट कहाँ छापे जाते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका currency note press Nashik road पर छापे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है होशंगाबाद मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, सरकारी टकसाले किन शहरों में स्थित हैं? तो राइट आंसर है मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद तथा नोएडा के अंदर जो है सरकारी टकसालें स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, <clears throat> किसी वस्तु को बेचने वाले बिंदु को अर्थशास्त्री क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका उपभोग बिंदु कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की मुद्रा की पूर्ति को नियंत्रण कौन करता है? तो राइट आंसर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, प्रत्यक्ष विनिमय क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका वस्तु विनिमय प्लस मुद्रा विनिमय जो है प्रत्यक्ष विनिमय है। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा के माध्यम से किया जाने वाला विनिमय कौन सा होता है? तो राइट आंसर है ये क्रिय विक्रिय विनिमय होता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कौन सी क्रिया उत्पादन व उपभोक्ता के बीच की कड़ी कहलाती है? तो राइट आंसर है विनिमय। अगला क्वेश्चन है, वस्तु विनिमय एक आर्थिक प्रक्रिया है जिसे कहा जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका मांग बराबर पूर्ति। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भूमि के उपयोग के बदले भूस्वामी को दिया जाने वाला पुरस्कार क्या कहलाता है? तो राइट आंसर है लगान कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा उत्पादन प्राकृतिक का निःशुल्क उपहार है? तो राइट आंसर है भूमि। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ब्याजा अपने व्यवसाय में जोखिम उठाने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है साहसी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ब्याज किस साधन के बदले दिया जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका पूंजी के बदले ब्याज दिया जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, प्रत्यक्ष कर कौन सा कर है? तो राइट आंसर है आयकर जो है प्रत्यक्ष कर है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कर राज्य सरकार लगाती है? तो व्यापार कर जो है राज्य सरकार लगाती है। अगला क्वेश्चन, नगर निगम की आय का स्रोत क्या है? तो गृह कर जो है नगर निगम की आय का स्रोत होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत की जनसंख्या की आजीविका का मुख्य स्रोत क्या है? तो कृषि जो है जनसंख्या की आजीविका का मुख्य स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, हथकरघा उद्योग का उदाहरण क्या है? तो राइट आंसर है कुटीर उद्योग। दोस्तों कुटीर उद्योग कौन से होते हैं? जो घरों से संचालित होते हैं, छोटे छोटे उद्योग होते हैं जो घरों से संचालित होते हैं, ये कुटीर उद्योग कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक नियोजन का अर्थ क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका संसाधनों का उचित उपयोग करना, ये आर्थिक नियोजन का अर्थ है। अगला क्वेश्चन है, भारत की विधिगृह मुद्रा क्या है? तो राइट आंसर है रुपया जो है भारत की विधिगृह मुद्रा है। अगला क्वेश्चन है, सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा बंद करके नई मुद्रा का चलाना क्या कहलाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका विमुद्रीकरण कहलाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे अभी नोटबंदी हुई थी 2017 के अंदर, इसी तरीके से। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, स्वतंत्रता के बाद कितनी बार रुपये का अवमूल्यन हुआ है? तो राइट आंसर है इसमें तीन बार हुआ है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है? तो राइट आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किसी वस्तु पर इको मार्क चिन्ह क्या दर्शाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका पर्यावरण की दृष्टि से अनुकूल। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रतिभूति विनिमय बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है 1988 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक नियोजन किसका विषय है? तो राइट आंसर है समयवर्ती सूची का। अगला क्वेश्चन है, मुद्रास्फीति को कैसे रोका जा सकता है? तो राइट आंसर है बजट, बचत के बजट और प्रत्यक्ष के कराधान में वृद्धि, सरकारी व्यय में कटौती करके जो है मुद्रास्फीति को रोका जा सकता है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, शेयर बाजार का प्रभावपूर्ण नियंत्रण कौन करता है? तो राइट आंसर है सेबी। अगला क्वेश्चन है, भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवसायी नामक पुस्तक किसने लिखी? तो राइट आंसर इसमें आपका एम विश्वेश्वरैया ने लिखी थी दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, केंद्र सरकार को सबसे निवल राजस्व की प्राप्ति कहाँ से होती है? तो राइट आंसर इसमें आपका सीमा शुल्क से। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत किसने दिया? तो राइट आंसर इसमें आपका अल्फ्रेड मार्शल ने। <clears throat> अगला क्वेश्चन है आपके सामने, केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला कहाँ है? तो राइट आंसर है नागपुर में। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे अधिक सहकारी संस्थाएं किस देश में है? तो राइट आंसर है इसमें आपका भारत के अंदर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय आय की सामाजिक लेखांकन गणना करने की विधि का विकास किसने किया? तो राइट आंसर है आपका रिचर्ड स्टोन ने। अगला क्वेश्चन है, जब किसी मुद्रा के वास्तविक मूल्य के बजाय मौद्रिक मूल्य से प्रतिक्रिया होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है उस, इसमें आपका मुद्रा भ्रम कहा जाता है इसे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, साख मुद्रा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर है ऐच्छिक मुद्रा के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसी देश का आयात निर्यात से संबंधित भुगतान शेष क्या कहलाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका व्यापार शेष कहलाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सुपर 301 क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका अमरीकी व्यापार की कानूनी धारा है सुपर 301। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कर्मचारी राज्य बीमा योजना का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ बावन के अंदर। अगला क्वेश्चन है, गोल्डन हैंडशेक स्कीम किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है स्वेच्छा से सेवानिवृत्ति की में। <clears throat> अगर कोई जो है खुद रिटायरमेंट लेना चाहे तो उससे वो जो है गोल्डन हैंडशेक स्कीम के अंतर्गत आता है दोस्तों, गवर्नमेंट जॉब में है खुद रिटायरमेंट लेने पे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में केंद्रीय राजस्व बोर्ड का विभाजन करके केंद्रीय उत्पादन सीमा शुल्क बोर्ड तथा प्रत्यक्ष बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय लेखा संख्या की को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर इसमें आपका श्वेत पत्र कहा जाता है इसे। अगला क्वेश्चन है, मंदिरिया वे तेजडिया शब्द किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका शेयर बाजार से। अगला क्वेश्चन है, रुपये का सर्वप्रथम अवमूल्यन कब हुआ? तो राइट आंसर है 20 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला क्वेश्चन है, दूसरी बार रुपये का अवमूल्यन कब हुआ? तो राइट आंसर है 6 जून उन्नीस सौ छियासठ को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, रुपये का तीसरी बार अवमूल्यन कब हुआ? तो 1 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को हुआ था। अगला क्वेश्चन है, विदेशों में स्थित विदेशी बैंकों के साथ विदेशी मुद्रा में भारतीय बैंकों द्वारा रखे गए खाते को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका, इसे कहते हैं नोस्ट्रो अकाउंट्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत, भारत में मुद्रास्फीति की गणना किस पर आधारित है? तो राइट आंसर है थोक मूल्य सूचकांक पर। अगला क्वेश्चन है, किस स्थिति में मुद्रा के मूल्य में वृद्धि होती है तथा वस्तुओं एवं सेवाओं की कीमतों में गिरावट होती है? तो राइट आंसर है इसमें आपका मुद्रा संकुचन या अवस्फीति। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मुद्रास्फीति के दुष्परिणामों को दूर करने के लिए जानबूझकर मुद्रा की, की मात्रा कम करने को क्या कहते हैं? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका मुद्रा अपस्फीति कहा जाता है इसे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सकल घरेलू जीडीपी में कृषि एवं संबंध क्षेत्र का हिस्सा कितना है? तो राइट आंसर इसमें आपका तेरह पॉइंट सड़सठ प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ पचास इक्यावन में भारत के सकल घरेलू उत्पादन में कृषि का योगदान कितना था? तो राइट आंसर इसमें आपका बावन पॉइंट टू प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, रबी की फसलों की बुआई कब की जाती है? तो राइट आंसर है इसमें आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में जो है रबी की फसलों की बुआई की जाती है। अगला क्वेश्चन है, रबी की फसलों में कौन कौन सी फसलें आती हैं? तो गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों व आलू। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, खरीफ की फसलों की बुआई कब की जाती है? तो जून जुलाई में की जाती है। अगला क्वेश्चन है, खरीफ की फसलों में कौन कौन सी फसलें आती हैं? तो राइट आंसर है ज्वार, बाजरा, मक्का, तिल, मूंगफली, अरहर आदि। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जायद की फसलों को कब पैदा किया जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका मार्च से जुलाई के मध्य में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जायद की फसलों में कौन सी फसलें आती हैं? तो राइट आंसर है तरबूज, खरबूज, ककड़ी तथा पशु चारा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, व्यापारिक या नकदी फसलें कौन सी हैं? तो राइट आंसर है कपास, गन्ना, तिलहन, चाय, जूट तथा तंबाकू। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक मात्रा में खाद्यान्न का उत्पादन होता है? तो चावल का होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, देश में कृषि के अंतर्गत किस तरह के उर्वरकों का सर्वाधिक उपयोग होता है? तो राइट आंसर है नाइट्रोजनी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, <clears throat> विश्व में मसालों के सबसे बड़े उत्पादक, उपभोक्ता और निर्यातक होने का गौरव किस देश को प्राप्त है? तो राइट आंसर है इसमें आपका भारत को। अगला क्वेश्चन है, रबड़ के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है इसमें आपका चौथा स्थान है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, रबड़ की प्रति हेक्टेयर उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है इसमें आपका पहला स्थान है। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति से किस फसल के उत्पादन में सबसे अधिक वृद्धि हुई? तो राइट आंसर है गेहूं की फसल के उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, अंगूर की प्रति हेक्टेयर उपज में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो पहला स्थान है। अगला क्वेश्चन है, मोटे अनाज के अंतर्गत कौन सी फसलें आती हैं? तो राइट आंसर है बाजरा, ज्वार, रागी, मक्का तथा जौ। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कृषि के अंतर्गत ट्रैक्टर्स के उपयोग की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो चौथा स्थान है। अगला क्वेश्चन है, काली चाय का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश कौन सा है? तो राइट आंसर है भारत। अगला क्वेश्चन है, भारत का विश्व दुग्ध उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है पहला स्थान है। अगला क्वेश्चन है, कुल पशुओं की संख्या की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है दूसरा स्थान है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कुल पशुओं की संख्या की दृष्टि से विश्व में कौन सा देश पहले स्थान पर है? तो राइट आंसर है आपका ब्राजील, जो पहले स्थान पर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये सारे के सारे। अगला क्वेश्चन है, अंडों के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है तीसरा स्थान है।
अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा चमड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो राइट आंसर है भारत है। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम कब शुरू किया गया? तो राइट आंसर है 1970 में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम किसके उत्पादन में बढ़ोतरी से संबंधित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका दूध के उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम के सूत्रधार कौन थे? तो राइट आंसर है इसमें आपका डॉक्टर वर्गीस कुरियन। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, विश्व में समुद्री मत्स्य उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? मछलियों के बारे में है दोस्तों ये क्वेश्चन, तो ये छठे नंबर पे है हमारा जो भारत है मत्स्य उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, विश्व में अंतर्राष्ट्रीय मत्स्य उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है इसमें आपका दूसरा। अगला क्वेश्चन है, मोती देने वाली मछलियां कहाँ पकड़ी जाती हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका मन्नार की खाड़ी में। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक समुद्री मछलियां किस राज्य में पकड़ी जाती हैं? तो राइट आंसर है गुजरात के अंदर। अगला क्वेश्चन है, ताज़े पानी की सर्वाधिक मछलियां किस राज्य में पकड़ी जाती हैं? तो राइट आंसर है पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, कुल मछली उत्पादन में भारत कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? तो राइट आंसर है पश्चिम बंगाल, जो पहले स्थान पर है भारत का मछली उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है दुग्ध उत्पादन से। अगला क्वेश्चन है, पीली क्रांति किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है तिलहन उत्पादन से। आगे क्वेश्चन आपके सामने, छठी पंचवर्षीय योजना कब समाप्त कर दी गई? तो राइट आंसर है 1980 में। अगला क्वेश्चन है, जनता पार्टी सरकार द्वारा पेश छठी योजना को किस सरकार ने समय से पहले ही समाप्त कर दिया? तो राइट आंसर है इसमें आपका कांग्रेस सरकार ने। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कांग्रेस सरकार द्वारा लागू छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या निश्चित की गई? तो राइट आंसर है इसमें आपका 1980 से 1985 तक। अगला क्वेश्चन है, छठी पंचवर्षीय योजना में किस पर विशेष बल दिया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका गरीबी निवारण तथा रोजगार सृजन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान रोजगार मापने के लिए मानक व्यक्ति वर्ष स्टैंडर्ड पर्सन ईयर को अपनाया गया? तो राइट आंसर है छठी पंचवर्षीय योजना के लिए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ग्रामीण बेरोजगारी उन्मूलन से संबंधित कार्यक्रम IRDP, NREP, TRYSEM, TRYSEM और ये DWACRA और RLEGP किस योजना में लागू किए गए? तो राइट आंसर है इसमें आपका छठी योजना में लागू किए गए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस योजना के दौरान गरीबी रेखा को ग्रामीण क्षेत्र में प्रति व्यक्ति 2400 कैलोरी तथा शहरी क्षेत्र में 2100 कैलोरी के रूप में परिभाषित किया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका छठी परियोजना में। अगला क्वेश्चन है, कौन सी योजना पंद्रह वर्ष की दीर्घ अवधि को ध्यान में रखकर बनाई गई? तो राइट आंसर है छठी योजना। अगला क्वेश्चन है, किस योजना पंद्रह वर्ष की दीर्घ अवधि को ध्यान में रखकर बनाई गई थी? तो राइट आंसर है इसमें आपका छठी योजना। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस योजना को प्रिस्पेक्टिव प्लानिंग कहा जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका छठी योजना को। अगला क्वेश्चन है, सातवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासी से इक्यानवे तक। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सातवीं योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर है इसमें आपका आधुनिकीकरण। अगला क्वेश्चन है, कौन सी योजना उदारीकृत अर्थव्यवस्था के रूप में वर्णित है? जॉन डब्ल्यू मूलर मॉडल पर आधारित थी। तो राइट आंसर है इसमें आपका आठवीं परियोजना। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आठवीं पंचवर्षीय योजना का कल, कला क्या था? तो राइट आंसर इसमें आपका उन्नीस सौ बयानवे से लेकर सत्तानवे तक जो है आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो है टाइम था दोस्तों, अवधि जो थी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आठवीं पंचवर्षीय योजना पहले कब से लागू हो रही थी? तो राइट आंसर है ये आपका उन्नीस सौ नब्बे से लागू होनी थी। अगला क्वेश्चन है, देश में योजना विहीन वर्ष कौन से रहे? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे एवं उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे, ये योजना विहीन जो है वर्ष रहे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, <clears throat> किस योजना में विभिन्न पहलुओं को ध्यान में रखते हुए मानव संसाधन विकास को मूलभूत उद्देश्य माना गया? तो राइट आंसर है आठवीं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, नवी पंचवर्षीय योजना की समयावधि क्या रही? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर दो हज़ार दो तक। अगला क्वेश्चन है, दसवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो राइट आंसर है इसमें आपका दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार सात तक। अगला क्वेश्चन है, दसवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर है इसमें आपका इक्कीसवीं शताब्दी में भारत को आर्थिक महाशक्ति बनाना। अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक लागू रही? तो राइट आंसर दो हज़ार सात से लेके दो हज़ार सत्रह तक। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद एनडीसी की सत्तानवेवीं बारहवीं पंचवर्षीय योजना को अंतिम मंजूरी कब दी गई? तो राइट आंसर है इसमें आपका छब्बीस दिसंबर दो हज़ार बारह को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आधुनिक भारत में बजट की परंपरा की शुरुआत करने का श्रेय किसे जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका जेम्स विल्सन को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इक्कीस में किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर सामान्य बजट से रेलवे बजट को अलग कर दिया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका अकबर समिति की रिपोर्ट के आधार पर। अगला क्वेश्चन है, अविभाजित भारत का पहला बजट उन्नीस सौ छियालीस में किसने प्रस्तुत किया? तो राइट आंसर है इसमें आपका आर के षणमुखम शेट्टी ने। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत सरकार का पहला बजट कब प्रस्तुत किया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने प्रस्तुत किया? तो राइट आंसर है इसमें आपका आर के षणमुखम शेट्टी ने। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला पूर्णकालिक बजट कब प्रस्तुत किया गया? तो राइट आंसर है 1948 और उन्नीस सौ उनचास के बीच। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला पूर्णकालिक बजट किसने प्रस्तुत किया? तो राइट आंसर है इसमें आपका आर के षणमुखम शेट्टी ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय गणराज्य का पहला पूर्णकालिक बजट किस किसने प्रस्तुत किया, किस समय प्रस्तुत किया गया? तो राइट आंसर इसमें आपका 1950-1951 में प्रस्तुत किया गया था भारतीय गणराज्य का पहला पूर्णकालिक बजट। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, देश के किन प्रधानमंत्रियों को स्वयं बजट प्रस्तुत करने का श्रेय हासिल है? तो राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी। अगला क्वेश्चन है, देश में शून्य आधारित बजट प्रस्तुत करने की परंपरा किसने डाली? तो राइट आंसर है राजीव गांधी ने। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, देश में आज तक वित्त मंत्रालय का कार्यभार संभालने वाला एकमात्र महिला कौन रही है? तो राइट आंसर है इसमें आपका इंदिरा गांधी। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश पूर्व भारत में किस शासक ने घाटे के बजट को अपनाया? तो राइट आंसर है इसमें आपका मोहम्मद बिन तुगलक ने। अगला क्वेश्चन है, कार्य या परिणाम या लक्ष्यों की प्राप्ति के आधार पर सृजित बजट क्या कहलाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका निष्पादन बजट कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, पूंजीगत प्राप्तियों एवं पूंजीगत भुगतानों को किस बजट में सम्मिलित किया जाता है? तो राइट आंसर इसमें आपका पूंजी बजट में सम्मिलित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस बजट के अंतर्गत किसी भी विभाग अथवा संगठन द्वारा प्रस्तावित व्ययों की प्रत्येक मद को बिल्कुल नई मद मान लिया जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका शून्य आधारित बजट को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बजट का वह रूप क्या कहलाता है जिसमें बजट को लिंग विशेष के आधार पर तैयार किया जाता है या बजट में लिंग विशेष के लिए अलग से बजटीय प्रावधान किया जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका जेंडर बजट कहलाता है वो। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जिस कर की अदायगी उसी व्यक्ति द्वारा की जाती है जिस पर वह कानूनी रूप से लगाया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है प्रत्यक्ष कर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आयकर, निगम कर, धन कर, संपदा कर, उपहार कर, व्यय कर व ब्याज कर किस तरह के कर हैं? तो राइट आंसर ये है आपका, ये प्रत्यक्ष कर कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सीमा शुल्क, उत्पादन शुल्क, सेवा कर, केंद्रीय बिक्री कर किस तरह के कर हैं? तो राइट आंसर है ये आपका अप्रत्यक्ष कर हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, <clears throat> किसी भी देश की घरेलू भौगोलिक सीमा के अंतर्गत एक लेखा वर्ष में सभी उत्पादकों, सामान्य निवासियों तथा गैर गैर निवासियों द्वारा उत्पादित समस्त वस्तुओं एवं सेवाओं के बाजार मूल्य के योग को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका संकल घरेलू उत्पादन कहते हैं इसे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? तो राइट आंसर है इसमें आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था है। अगला क्वेश्चन है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ है? तो राइट आंसर है इसमें आपका सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र का साथ साथ होना। अगला क्वेश्चन आपके सामने, आर्थिक दृष्टि से भारत कैसा देश है? तो राइट आंसर है इसमें आपका विकासशील देश है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था में कौन कौन से क्षेत्र की हिस्सेदारी सकल राष्ट्रीय उत्पाद में सबसे अधिक है? तो राइट आंसर है इसमें आपका तृतीय क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्रय शक्ति क्षमता परचेजिंग पावर पैरिटी पीपीपी के आधार पर विश्व में भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है तीसरा स्थान है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत की कुल श्रम शक्ति का कितना भाग कृषि में लगा है? तो राइट आंसर है बावन प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में बेरोजगारी के आंकड़े कौन एकत्रित व प्रकाशित करता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन एनएसएसओ। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है हैदराबाद में। अगला क्वेश्चन है, संरचनात्मक बेरोजगारी का प्रमुख कारण क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका अपर्याप्त उत्पादन क्षमता। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, योजना आयोग किसके सर्वेक्षण के आधार पर गरीबी की रेखा से नीचे के लोगों का आकलन करता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन एनएसएसओ के आधार पर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? तो राइट आंसर है गरीबों में से अधिक गरीबी की मदद करना। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कुटीर ज्योति योजना क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबों की रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले गरीबों को निःशुल्क विद्युत सुविधा देना। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट किसका वार्षिक प्रकाशन है? तो राइट आंसर है विश्व बैंक का। अगला क्वेश्चन है, बंद अर्थव्यवस्था का अर्थ क्या है? तो राइट आंसर है आयात निर्यात बंद। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी सामान्यतः कहाँ दिखाई पड़ती है? तो राइट आंसर है कृषि में। अगला क्वेश्चन है, भारत में निर्धनता के स्तर पर आकलन किस किससे किया जाता है? तो राइट आंसर है परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर। अगला क्वेश्चन है, हरित सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो राइट आंसर है डॉक्टर मनमोहन सिंह को। अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था में, में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी मैकिन्स आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। तो राइट आंसर है इसमें आपका उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीयों में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान किसने लगाया था? तो राइट आंसर है दादा भाई नौरोजी ने। अगला क्वेश्चन है, भारत राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? तो राइट आंसर है आपका केंद्रीय संख्या की संगठन। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबों के आकलन के लिए किस सूचकांक को आधार माना गया है? तो राइट आंसर इसमें आपका कृषि श्रमिकों का उपभोग मूल्य सूचकांक। अगला क्वेश्चन है, सर्वोदय योजना के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर है जयप्रकाश नारायण। वेट किस प्रकार का कर है? तो अप्रत्यक्ष कर है दोस्तों आंसर इसका। अगला क्वेश्चन, भारत में वेट कब लागू हुआ था? तो राइट आंसर है 1 अप्रैल 2005 को भारत में वेट लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, करेंसी नोट प्रेस कहाँ है? तो राइट आंसर है नासिक के अंदर। अगला क्वेश्चन है, नरसिंहम समिति का संबंध किससे है? तो राइट आंसर है बैंकिंग सुधार से। अगला क्वेश्चन है, बुल एंड बियर शब्द किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका शेयर बाजार से। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा की मात्रा में कमी क्या कहलाती है? तो राइट आंसर है मुद्रा का संकुचन। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जिस नीति को देश का केंद्रीय बैंक परिणात्मक व गुणात्मक उपकरणों के मध्य से लागू करता है उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है मौद्रिक नीति कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब सरकार की आय कम तथा व्यय ज़्यादा होता है उस अर्थव्यवस्था को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका घाटे की अर्थव्यवस्था। अगला क्वेश्चन है, जब किसी आवश्यकता को कीमत, समय और स्थान से प्रस्तुत किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका इसे मांग कहते हैं। जब किसी देश की जनसंख्या की जन्म दर में पर्याप्त कमी ना हो तो उसे क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर है जनसंख्या विस्फोट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक वृद्धि का आधार क्या है? उत्पादन जो है आर्थिक वृद्धि का आधार है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय व राज्य वित्तीय विवादों का निपटारा कौन करता है? तो आंसर है इसमें आपका वित्त आयोग। अगला क्वेश्चन है, न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण कौन करता है? तो राइट आंसर है कृषि लागत व मूल्य आयोग। अगला क्वेश्चन आपके सामने, उत्पादन का सबसे गतिशील कारक कौन सा है? तो राइट आंसर है पूंजी। अगला क्वेश्चन है, किसी उद्यमी का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका जोखिम उठाना। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कागजी मुद्रा जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? तो राइट आंसर है रिजर्व बैंक के पास। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ उनचास में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक का खुली कार्रवाई का अर्थ क्रय और विक्रय में क्या है? तो राइट आंसर इसमें आपका सरकारी बांडों का। अगला क्वेश्चन है, सस्ती मुद्रा का अर्थ क्या है? तो राइट आंसर है ब्याज की दर कम होना सस्ती मुद्रा का अर्थ है। अगला क्वेश्चन, सरकार अर्थोपय ऋण कहाँ से लेती है? तो राइट आंसर है रिजर्व बैंक से। अगला क्वेश्चन है, प्रति व्यक्ति आय ज्ञात करने के लिए कुल आय को किससे भाग दिया जाता है? तो राइट आंसर है देश की कुल जनसंख्या से। मुद्रा स्वयं मुद्रा का निर्माण करती है, ये कथन किसका है? तो राइट आंसर है इसमें आपका क्रोमर का कथन है ये। अगला क्वेश्चन है, जिस मुद्रा में शीघ्र पलायन करने की प्रवृत्ति हो क्या कहलाती है? तो राइट आंसर है इसमें आपका गर्म मुद्रा कहलाती है। हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है जीडीपी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत क्या है? तो सेवा क्षेत्र जो है प्रमुख स्रोत है। भारत में राष्ट्रीय आय समको का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो राइट आंसर है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। अगला क्वेश्चन है, वे भारतीय राज्य कौन सा है जिसकी वित्तीय लेन देन भारतीय रिजर्व बैंक से नहीं होता है? तो राइट आंसर इसमें आपका जम्मू एंड कश्मीर। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज क्या है? तो राइट आंसर है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था में मुद्रा के तुल्य और कीमत स्तर के बीच क्या संबंध होता है? तो राइट आंसर है प्रतिलोम। अगला क्वेश्चन है, स्टैगफ्लेशन की स्थिति क्या होती है? तो राइट आंसर है गतिरोध और मुद्रा स्फीति। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आईएमएफ के नियमों के अनुसार हर सदस्य को अपनी वैध मुद्रा का समतुल्य मूल्य अमेरिकी डॉलर के रूप में अन्य किस मुद्रा में घोषित करना होता है? तो राइट आंसर इसमें आपका पाउंड स्टर्लिंग के रूप में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, योजना आयोग का गठन कब हुआ? तो राइट आंसर है 1950 में। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो राइट आंसर है प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ बावन में। अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचवर्षीय योजना का प्रारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली के अंदर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, योजना अवकाश कब से कब तक रहा? तो राइट आंसर है 1966 से उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी तक। अगला क्वेश्चन है, भारत में वित्तीय वर्ष कब से प्रारंभ होता है? तो राइट आंसर है एक अप्रैल से जो है वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो राइट आंसर है रिजर्व बैंक जो है भारत का केंद्रीय बैंक है। अगला क्वेश्चन है, एक रुपये का नोट कौन जारी करता है? तो राइट आंसर है वित्त मंत्रालय। अगला क्वेश्चन है, पहली पूर्ण भारतीय बैंक कौन सा है? तो राइट आंसर इसमें आपका पहला पूर्ण भारतीय बैंक पंजाब नेशनल बैंक है। अगला क्वेश्चन है, पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है अट्ठारह सौ चौरानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन, भारतीय इंपीरियल बैंक की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है 1921 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक बैंकों में सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? तो राइट आंसर है भारतीय स्टेट बैंक। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला मोबाइल बैंक कहाँ स्थापित हुआ? तो राइट आंसर है खरगोन, मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, पहले ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर इसमें आपका 2 अक्टूबर 1975 को पहले ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला ग्रामीण बैंक कौन सा है? तो राइट आंसर है इसमें आपका प्रथम बैंक नाम है उसका। अगला क्वेश्चन है, नाबार्ड बैंक को का पूरा नाम क्या है? तो राइट आंसर इसमें आपका राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कौन सा बैंक दीर्घकालीन साख उपलब्ध कराता है? तो राइट आंसर है भूमि विकास बैंक। अगला क्वेश्चन, भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय कहाँ है? तो राइट आंसर है मुंबई के अंदर। आगे क्वेश्चन आपके सामने, सहकारी साख संगठन का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है 1904 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भारत का आयात निर्यात बैंक कौन सा है? तो राइट आंसर इसमें आपका एग्जिम बैंक। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में रुपये का अवमूल्यन प्रथम बार कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ उनचास में। आगे क्वेश्चन आपके सामने, वे कौन से बैंक हैं जिन्होंने किसानों को अपने तक पहुंच आसान बनाने के लिए किसान क्लब बनाए? तो राइट आंसर है इसमें आपका क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है 1956 में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत में नोट जारी करने के लिए कौन सी प्रणाली अपनाई जाती है? तो राइट आंसर है न्यूनतम आरक्षित प्रणाली। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मुद्रा को पूर्ण परिवर्तनीय कब बनाया गया? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे के केंद्रीय बजट में। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो राइट आंसर है मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, किसान क्रेडिट कार्ड योजना का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ अट्ठानवे में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है जयपुर में। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के बजट के चालू खाते में व्यय की सबसे बड़ी मद क्या है? तो राइट आंसर इसमें आपका केंद्रीय आयोजन। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार के कुल घाटे में किस घाटे का सर्वाधिक योगदान है? तो राइट आंसर है राजकोषीय घाटा। अगला क्वेश्चन है, संशोधित मूल्य वृद्धि कर का संबंध किससे है? तो राइट आंसर इसमें आपका उत्पाद शुल्क से।
अगला क्वेश्चन है, संपदा का भारत में में कब लागू हुआ? तो राइट आंसर है इसमें आपका ब्याज भुगतान। अगला क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हरित क्रांति का जन्म हुआ? तो राइट आंसर इसमें आपका चतुर्थ पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना <clears throat> वाली सर्वोच्च संस्था क्या है? गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय करने वाली सर्वोच्च संस्था क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका राष्ट्रीय विकास परिषद। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान की अवधारणा किसके द्वारा लागू की गई? तो राइट आंसर है जनता सरकार के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर इसमें आपका समाविष्ट आर्थिक विकास। अगला क्वेश्चन है, ई सी जी सी का संबंध किससे है? तो राइट आंसर है निर्यात वित्त एवं बीमे से। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक विदेशी मुद्रा किस प्रकार के आयात पर व्यय की जाती है? तो राइट आंसर है पेट्रोलियम पदार्थ पर। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विदेश व्यापार संस्थान कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है नई दिल्ली के अंदर। अगला क्वेश्चन है, भुगतान संतुलन किसमें निहित होता है? तो राइट आंसर है दृश्य व्यापार अदृश्य व्यापार ऋण में। अगला क्वेश्चन है, विदेशी विनिमय प्रबंध अधिनियम कब लागू हुआ? तो राइट आंसर है 2003 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, वित्त आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? तो राइट आंसर इसमें आपका अनुच्छेद 280। अगला क्वेश्चन है, वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है था? तो राइट आंसर है डॉक्टर विजय एल केलकर को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, चौदहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो राइट आंसर इसमें आपका डॉक्टर वेणुगोपाल रेड्डी को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रुपये का पहचान चिन्ह किसने डिजाइन किया? तो राइट आंसर है इसमें आपका डी उदय कुमार ने। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सबला योजना का दूसरा नाम क्या है? तो राइट आंसर है इसमें आपका राजीव गांधी किशोरी अधिकारिता योजना। अगला क्वेश्चन है, काम के बदले अनाज कार्यक्रम का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है 1977-78 में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अंत्योदय योजना का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है 1977-78 में। भारत में कौन सी पंचवर्षीय योजना समय से पहले समाप्त हो गई? तो राइट आंसर है तीसरी पंचवर्षीय योजना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, बैंकों का बैंक किस बैंक को कहा जाता है? तो राइट आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक को। अगला क्वेश्चन है, बीमा विनियामक वियामक एवं विकास प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ है? तो राइट आंसर है हैदराबाद में। अगला क्वेश्चन है, जिस विदेशी मुद्रा में शीघ्र देशांतरण की प्रवृत्ति हो उसे क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका उसे गर्म मुद्रा कहा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, M C X S X क्या है? तो राइट आंसर है एक स्टॉक एक्सचेंज। अगला क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा नगद कोष अनुपात में कमी की जाती है तो इसका साख सृजन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो राइट आंसर है वृद्धि होती है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एक रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका वित्त सचिव सचिव के। अगला क्वेश्चन है, भूमिहीन कृषकों तथा श्रमिकों के रोजगार हेतु कौन सा कार्यक्रम चलाया गया था? तो राइट आंसर है इसमें आपका R L E G P कार्यक्रम चलाया गया था। अगला क्वेश्चन है, शून्य आधारित बजट तकनीक किस देश की देन है? तो राइट आंसर इसमें आपका संयुक्त राज्य अमेरिका की। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम किस राज्य में शून्य आधारित बजट तकनीक को अपनाया गया? तो राइट आंसर है आंध्र प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भारत में शून्य आधारित बजट प्रणाली किस पंचवर्षीय योजना में लागू की गई? तो राइट आंसर है सातवीं पंचवर्षीय योजना में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राजकोषीय घाटे और बजटीय घाटे का अंतर किसके बराबर होता है? तो राइट आंसर है सार्वजनिक ऋण के बराबर। अगला क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना का स्वरूप किसने तैयार किया था? तो राइट आंसर इसमें आपका पीसी महालनोबिस ने तैयार किया था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कौन सी योजना काल दशक कृषि उत्पादन की दृष्टि से सबसे अधिक सफल माना जाता है? तो राइट आंसर है 1980 का दशक। अगला क्वेश्चन है, विशेष आर्थिक जोन अधिनियम संसद द्वारा कब पारित किया गया? तो राइट आंसर है 2005 में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सामूहिक स्तर पर आर्थिक समस्याओं जैसे सारी अर्थव्यवस्था में कुल उपभोग, कुल रोजगार, राष्ट्रीय आय आदि का अध्ययन किसमें किया जाता है? तो राइट आंसर इसमें आपका समष्टि अर्थशास्त्र में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आय तथा रोजगार सिद्धांत किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर है समष्टि अर्थशास्त्र को जो है आय तथा रोजगार सिद्धांत कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, केवल एक आर्थिक इकाई की आर्थिक क्रियाओं जैसे एक व्यक्तिगत गृहस्थ की नमक के लिए मांग अथवा कुछ आर्थिक इकाइयों के छोटे से समूह जैसे बाजार की नमक के लिए मांग आदि का अध्ययन किसमें किया जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जीवन के भौतिक गुणवत्ता सूचकांक का प्रतिपादन किसने किया? तो राइट आंसर है जॉन टिनवर्जन 1976 में किया था। अगला क्वेश्चन है, जीवन के भौतिक गुणवत्ता सूचकांक को वैज्ञानिक रूप में प्रस्तुत एवं विकसित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो राइट आंसर है मारिस डी मार्टिस को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? तो राइट आंसर है पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब उल हक ने किया था। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो राइट आंसर है न्यायालयों की संख्या, उच्च न्यायालयों की जो संख्या है वो 21 है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे कम है? तो राइट आंसर है सिक्किम उच्च न्यायालयों में सबसे कम संख्या है न्यायाधीशों की। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे अधिक है? तो राइट आंसर है इलाहाबाद उच्च न्यायालय उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय कौन सा है? तो राइट आंसर है इलाहाबाद उच्च न्यायालय उत्तर प्रदेश जो है ये भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय है, यानी कि हाई कोर्ट है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है 1916 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है जबलपुर में। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार को हटाने या बढ़ाने का अधिकार किसको है? तो राइट आंसर है भारतीय संसद को। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राइट आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश कितनी आयु तक अपने पद पर पद पर रह सकता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका पैंसठ वर्ष की आयु तक। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय में प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? तो राइट आंसर है इसमें आपका श्रीमती लीला सेठ पहली जो महिला न्यायाधीश थी उच्च न्यायालय की दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किसी न्यायाधीश को एक न्यायालय से दूसरे न्यायालय में भेजने का अधिकार किसको है? तो राइट आंसर है राष्ट्रपति को। अगला क्वेश्चन है, भारत का चलित न्यायालय किसका मानस पुंज है? तो राइट आंसर इसमें आपका डॉक्टर एपीजे कलाम आज़ाद का। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस उच्च न्यायालय में सबसे अधिक स्थायी अस्थायी खंडपीठ है? तो राइट आंसर है गुवाहाटी उच्च न्यायालय में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, केरल का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इसमें आपका एर्नाकुलम में जो है केरल का उच्च न्यायालय स्थित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद व गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो राइट आंसर है राज्यपाल। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत उच्च न्यायालय द्वारा दिया गया निर्देश परिवर्तित किया जा सकता है? तो राइट आंसर इसमें आपका अनुच्छेद 226। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, उड़ीसा राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इसमें आपका कटक में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन एवं भत्तों का संबंध किससे होता है? तो राइट आंसर इसमें आपका संबंधित राज्य की लोकलेखा विधि से। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इसमें आपका दिल्ली में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में मान्यता दी गई? तो राइट आंसर इसमें आपका संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान के किस भाग को सबसे अधिक आलोकित भाग कहा? तो राइट आंसर है इसमें आपका भाग तीन को जो है सबसे आलोकित भाग का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के संविधान में मूल अधिकार क्या हैं? तो राइट आंसर इसमें आपका मूल संविधान का हिस्सा। अगला क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो राइट आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसको है? तो राइट आंसर है इसमें आपका सर्वोच्च न्यायालय को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अस्पृश्यता उन्मूलन किस अनुच्छेद में है? तो राइट आंसर है अनुच्छेद सत्रह। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मौलिक अधिकारों का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो राइट आंसर है व्यक्तिगत स्वतंत्रता को सुनिश्चित करना। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो राइट आंसर है इसमें आपका अनुच्छेद उन्नीस और बाईस में वर्णित है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सूचना का अधिकार किस अनुच्छेद में जोड़ा गया? तो राइट आंसर है अनुच्छेद उन्नीस ए में जोड़ा गया। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद में जोड़ा गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका अनुच्छेद इक्कीस ए में जोड़ा गया है। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, अनुच्छेद चौबीस में मौलिक अधिकारों में क्या वर्णित है? तो राइट आंसर है बच्चों को शोषण के विरुद्ध अधिकार। अगला क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? तो राइट आंसर है ये कानून अधिकार है। अगला क्वेश्चन है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो राइट आंसर है अनुच्छेद पच्चीस में। अगला क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार किसको है? तो राइट आंसर है इसमें आपका संसद को जो अधिकार होता है वो मौलिक किसी भी संशोधन कर सकती है दोस्तों, संसद जो है किसी भी कानून को नया भी बना सकती है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किस वाद में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया गया? तो राइट आंसर इसमें आपका केशवानंद भारती वाद में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? तो राइट आंसर इसमें आपका अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। अगला क्वेश्चन है, छह वर्ष से चौदह वर्ष की आयु तक शिक्षा का अधिकार कैसा अधिकार है? तो राइट आंसर है मूल अधिकार है। अगला क्वेश्चन है, बी आर अंबेडकर ने किस से संविधान का हृदय व आत्मा की संज्ञा दी है? तो राइट आंसर है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए रिट कहाँ दायर की जाती है? तो राइट आंसर है उच्चतम न्यायालय में। अगला क्वेश्चन है, किस याचिका का शाब्दिक अर्थ होता है हम आदेश देते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका परमादेश। आपका अगला क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार किस राज्य में लागू नहीं है? तो राइट आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। अगला क्वेश्चन है, किस कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रिट की आवश्यकता होती है? तो राइट आंसर इसमें आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, व्यक्ति स्वतंत्रता के लिए कौन सी रिट दायर की जा सकती है? तो राइट आंसर है इसमें आपका हेबियस कॉर्पस रिट दायर की जा सकती है। अगला क्वेश्चन है, मूल अधिकारों पर प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसके पास है? तो राइट आंसर है संसद के पास है। अगला क्वेश्चन है, प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? तो राइट आंसर है भाषण स्वतंत्रता में। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद तेईस में किसका वर्णन है? तो राइट आंसर है शोषण के विरुद्ध अधिकार। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, संपत्ति के मौलिक अधिकार को किस संशोधन द्वारा समाप्त किया गया? तो राइट आंसर है चौवालीसवें संशोधन द्वारा। अगला क्वेश्चन, त्रिपुरी अधिवेशन संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो राइट आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की मृत्यु पर किसने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? तो राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए? तो राइट आंसर है महात्मा गांधी। अगला क्वेश्चन है, फिनिक्स फॉर्म की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर है महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया? तो राइट आंसर है 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुक्ति दिवस मनाया था मुस्लिम लीग ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मुसलमानों के लिए पृथक राज्य हेतु पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो राइट आंसर इसमें आपका चौधरी रहमत अली ने किया था। अगला क्वेश्चन है, 1946 में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास कौन कौन सा विभाग था? तो राइट आंसर इसमें आपका खाद्य एवं कृषि विभाग था। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो राइट आंसर है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में गठित अंतरिम सरकार की कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? तो राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू ने। अगला क्वेश्चन है, किसने परसी चटगांव शस्त्रागार पर हमले की को आयोजित किया था? तो राइट आंसर है सूर्य सेन ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े थे? तो राइट आंसर है सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे। अगला क्वेश्चन है, 4 अप्रैल 1919 ईस्वी को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन में हिंदू मुस्लिम एकता के भाषण किसने दिए? तो राइट आंसर इसमें आपका स्वामी श्रद्धानंद ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर ने। अगला क्वेश्चन है, लॉर्ड माउंटबेटन योजना का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, सुखदेव भगत सिंह व राजगुरु को फांसी कब दी गई? तो राइट आंसर है 23 मार्च 1931 को। अगला क्वेश्चन है, नौसैनिक विद्रोह कब हुआ? तो राइट आंसर है 1946 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब की? 1916 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सीधी कार्रवाई दिवस कब मनाया गया? तो राइट आंसर है 16 अगस्त 1946 को। अगला क्वेश्चन है, हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर है इसमें आपका घनश्याम दास बिरला। अगला क्वेश्चन है, पूना समझौता किस वर्ग से संबंधित था? तो राइट आंसर है दलित वर्ग से। अगला क्वेश्चन है, Hindustan socialist republican association party की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है 1928 में। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो राइट आंसर है 9 अगस्त 1942 को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, हंटर आयोग की नियुक्ति किस कांड के बाद की गई? तो राइट आंसर है जलियांवाला बाग कांड के बाद। अगला क्वेश्चन है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो राइट आंसर है भगत सिंह ने।
अगला क्वेश्चन है, भारत एवं पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया? तो राइट आंसर है इसमें आपका सर सिरिल रेडक्लिफ ने जो है भारत व पाकिस्तान के बीच सीमांकन किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अर्धनग्न फकीर महात्मा गांधी को किसने कहा था? तो राइट आंसर है चर्चिल ने। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, खिलाफत आंदोलन किसने चलाया? तो राइट आंसर है शौकत अली व मोहम्मद अली ने। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान की मांग 1940 ईस्वी को किसने अधिवेशन में की? तो राइट आंसर है लाहौर अधिवेशन में की गई। अगला क्वेश्चन आपके सामने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब पारित किया गया? तो राइट आंसर है 1935 में। अगला क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन योजना कब बनी? तो राइट आंसर है 1946 में। अगला क्वेश्चन है, दांडी मार्च कब आरंभ हुआ? तो राइट आंसर है इसमें आपका 12 मार्च 1930 को। अगला क्वेश्चन है, चौरा चौरी कांड किस स्थान पर हुआ? तो राइट आंसर है गोरखपुर में। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? तो राइट आंसर है भारतीय रेल। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल कितने क्षेत्र जोनों में बांटी गई है? तो राइट आंसर है 17। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम रेल कब चली? तो राइट आंसर है 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को प्रथम, प्रथम रेल चली थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली रेल कहाँ चली? तो मुंबई और थाने के मध्य जो है भारत की प्रथम रेल चली थी। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम रेल का शुभारंभ किसने किया? तो राइट आंसर है लॉर्ड डलहौजी। अगला क्वेश्चन है, रेल सेवा आयोग के मुख्यालय कहाँ कहाँ है? तो राइट आंसर है इलाहाबाद, मुंबई, कोलकाता, भोपाल और चेन्नई में रेल सेवा आयोग के मुख्यालय। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय रेल नेटवर्क का विश्व में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है चौथा स्थान है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल नेटवर्क का एशिया में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर है दूसरा स्थान है। आगे क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय रेल बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो राइट आंसर है 1905 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, विश्व में प्रथम रेल कब चली? तो राइट आंसर है 1825 ईस्वी में इंग्लैंड के अंदर चली थी दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल बजट को सामान्य बजट से कब अलग किया गया? तो राइट आंसर है 1824 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भारत में भूमिगत मेट्रो रेलवे का शुभारंभ कब और कहाँ हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ चौरासी पचासी ईस्वी में कोलकाता के अंदर से शुरू शुभारंभ हुआ था। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? तो राइट आंसर है विवेक एक्सप्रेस। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम विद्युत इंजन का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? तो राइट आंसर है 1971 में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ है? तो राइट आंसर है इसमें आपका पेरम्बूर, चेन्नई। अगला क्वेश्चन, रेलवे कोच फैक्ट्री कहाँ है? तो आंसर है हुसैनपुर, कपूरथला। अगला क्वेश्चन, रेलवे कोच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है 1988 में। अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? तो राइट आंसर है समझौता विद थार एक्सप्रेस। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में सबसे तेज गति से चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? तो राइट आंसर है शताब्दी एक्सप्रेस। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो राइट आंसर है खड़गपुर, पश्चिम बंगाल। आगे क्वेश्चन आपके सामने, भारत के किस राज्य में रेल लाइन सबसे अधिक है? तो राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, पूर्वी उत्तर भारत के राज्यों में रेल मार्ग नहीं है? तो राइट आंसर है तो मेघालय के अंदर रेल मार्ग नहीं है। अगला क्वेश्चन है, पैलेस ऑन व्हील्स की तर्ज पर नई रेलगाड़ी डेंकन ओडिसी का परिचालन किस राज्य में हो रहा है? तो राइट आंसर है महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, कोंकण रेल मार्ग किस पर्वत श्रृंखला से होकर गुजरता है? तो राइट आंसर है पश्चिम घाट। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय रेल मार्ग का कुल कितने प्रतिशत विद्युतीकरण है? तो राइट आंसर है तीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, भारत में कितने प्रकार की रेल मार्ग हैं? तो राइट आंसर है तीन प्रकार के। अगला क्वेश्चन है, रेल पथ के ब्रांड गेज की चौड़ाई कितनी होती है? तो राइट आंसर है 1.676 मीटर जो है रेल पथ के ब्रांड गेज की चौड़ाई होती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम विद्युत रेल कब चली? तो राइट आंसर है 1925 में। अगला क्वेश्चन, विद्युत से चलने वाली प्रथम रेलगाड़ी कौन सी है? तो राइट आंसर है डेंकन क्वीन। अगला क्वेश्चन है, कोयले से चलने वाला देश का सबसे पुराना इंजन कौन सा है? तो राइट आंसर है फेरी क्वीन। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कुल केंद्रीय कर्मचारियों का कितना प्रतिशत रेलवे में कार्यरत है? तो राइट आंसर है चालीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल रेल मार्गों की लंबाई कितनी है? तो राइट आंसर है तिरसठ हज़ार नौ सौ चौहत्तर किलोमीटर भारत में कुल रेल मार्गों की लंबाई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में माल परिवहन के लिए किस माध्यम का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है? तो राइट आंसर है भारतीय रेल। अगला क्वेश्चन है, व्हील्स ऑफ एक्सल प्लांट कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है बेंगलुरु, कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम क्रांति रेल कहाँ चली? तो दिल्ली से बेंगलुरु के लिए चली। अगला क्वेश्चन है, वृंदावन एक्सप्रेस किन स्थानों के मध्य चलती है? तो राइट आंसर है चेन्नई और बेंगलुरु। अगला क्वेश्चन है, पूर्वी रेल के बंटवारे के बाद हाजीपुर के आंचलिक मुख्यालय का नाम क्या है? तो राइट आंसर है पूर्व मध्य रेलवे। अगला क्वेश्चन है, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत की पहली रेल ने मुंबई और ठाणे के मध्य कितनी दूरी तय की? तो राइट आंसर है चौंतीस किलोमीटर की दूरी तय की। अगला क्वेश्चन है, रेल मंत्रालय ने विलेज ऑन व्हील्स नामक परियोजना किस वर्ष प्रारंभ की? तो राइट आंसर है दो हज़ार चार में प्रारंभ की थी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो राइट आंसर है इसमें आपका उन्नीस सौ पचास में। अगला क्वेश्चन है, कोलकाता में भूमिगत रेलवे मार्ग दमदम से टॉलीगंज तक लंबाई कितनी है? तो राइट आंसर है सोलह पॉइंट पैंतालीस किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, देश की सबसे लंबी दूरी के रेल मार्ग की लंबाई कितनी है? तो राइट आंसर है चार हज़ार दो सौ छप्पन किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर है संसद के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद का निर्माण कैसे होता है? तो राइट आंसर है लोकसभा प्लस राज्यसभा प्लस राष्ट्रपति से मिलकर जो है भारतीय संसद का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है, संसद के कितने सदन हैं? दो सदन हैं संसद के। संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा कहा जाता है? तो राइट आंसर है लोकसभा को। अगला क्वेश्चन है, संसद का स्थायी सदन कौन सा है? तो राइट आंसर है राज्यसभा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद का तीसरा अंग कौन सा है? तो राइट आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, संसद के दो क्रमिक अधिवेशनों के मध्य कितना समय अंतराल होता है? तो राइट आंसर है छः माह। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद को कौन भंग कर सकता है? तो राइट आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद की संघ प्रभुता किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है न्याय समीक्षा से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद की दोनों की संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? तो राइट आंसर इसमें आपका साधारण विधेयक के संबंध में होती है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, साधारण विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो राइट आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, स्वतंत्र भारत में अब तक कितनी बार संयुक्त अधिवेशन हो चुके हैं? तो चार बार हो चुके हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, क्या राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति कभी संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है? तो राइट आंसर है कभी नहीं करता। अगला क्वेश्चन, एक वर्ष से कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होनी आवश्यक है? तो राइट आंसर इसमें आपका कम से कम दो बार जो एक वर्ष में संसद की बैठक होनी आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशनों की अध्यक्षता कौन करता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका लोकसभा अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन, संसद के दोनों सदनों का सत्रावासन कौन करता है? तो राइट आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, संसदीय प्रणाली को कौन सी प्रथा भारत की देन है? तो राइट आंसर है शून्यकाल। अगला क्वेश्चन है, संसद की कार्यवाही में प्रथम विषय कौन सा होता है? तो राइट आंसर है प्रश्नकाल। अगला क्वेश्चन है, किस विधेयक को संसद में दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित करना आवश्यक है? तो राइट आंसर है संविधान संशोधन विधेयक। अगला क्वेश्चन है, सांसदों के वेतन का निर्माण कौन करता है? तो राइट आंसर है संसद जो है सांसदों के वेतन का निर्माण करती है। अगला क्वेश्चन है, संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर है संघीय सरकार। अगला क्वेश्चन, संविधान लागू होने के बाद पर सर्वप्रथम त्रिकोणीय संसद का गठन कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ नवासी के अंदर। अगला क्वेश्चन है, अस्थायी संसद भारत में कब तक रही? तो राइट आंसर है सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक रही। अगला क्वेश्चन है, संसद भवन पार्लियामेंट हाउस का उद्घाटन कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी को। अगला क्वेश्चन है, संसद भवन पार्लियामेंट हाउस का उद्घाटन किसने किया? तो राइट आंसर है लॉर्ड इरविन ने। अगला क्वेश्चन है, भारत की संचित निधि से धन निर्गम पर किसका नियंत्रण होता है? तो राइट आंसर है संसद का होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? तो राइट आंसर है लोकसभा और राज्यसभा में मतभेद होने पर। अगला क्वेश्चन, संसद का निम्न सदन कौन सा होता है? तो लोकसभा संसद का निम्न सदन होता है। अगला क्वेश्चन है, संसद का उच्च सदन कौन सा है? राज्यसभा जो संसद का उच्च सदन है। संसद के किस सदस्य को गैर सरकारी सदस्य कहा जाता है? तो आंसर है मंत्री के अतिरिक्त अन्य सभी सदस्यों को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो राइट आंसर है 1919 ईस्वी में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। अगला क्वेश्चन है, रोलेट अब एक्ट कब पारित हुआ? तो राइट आंसर है 1919 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ? तो राइट आंसर है 1931 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है सविनय अवज्ञा आंदोलन से। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो राइट आंसर है लॉर्ड माउंटबेटन। अगला क्वेश्चन है, काकोरी ट्रेन डकैती के नायक कौन थे? तो राइट आंसर है राम प्रसाद बिस्मिल।
अगला क्वेश्चन है, स्वराज दल की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर है मोतीलाल नेहरू और वी आर दास ने। अगला क्वेश्चन है, साइमन कमीशन भारत यात्रा पर कब आया? तो राइट आंसर है 1928 में। अगला क्वेश्चन है, किस अधिनियम में भारत में पहली बार संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? तो राइट आंसर है 1935 का अधिनियम। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, 23 फरवरी 1942 ईस्वी में कोरियाल इंडियन नेवी के विद्रोहियों को आत्मसमर्पण करने के लिए किसने राजी किया? तो राइट आंसर है सरदार पटेल एवं मोहम्मद अली जिन्ना ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया? तो राइट आंसर है जनरल ओडायर ने। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? तो राइट आंसर है सुभाष चंद्र बोस ने। अगला क्वेश्चन है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत ने अपना आज़ादी का पहला जश्न कहाँ मनाया? तो राइट आंसर है कलकत्ता में। अगला क्वेश्चन है, भारत व पाकिस्तान के बीच विभाजन किस योजना के तहत हुआ? तो राइट आंसर है माउंटबेटन योजना के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की हत्या कब व किसने की? तो राइट आंसर इसमें आपका 30 जनवरी 1948 ईस्वी में नाथूराम गोडसे ने हत्या की थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? तो राइट आंसर है सी राजगोपालाचारी, जो स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए? तो राइट आंसर है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के शुरू होने के समय भारत का वायसराय कौन था? तो राइट आंसर इसमें आपका लॉर्ड चेम्सफोर्ड। अगला क्वेश्चन है, इंडिया फॉर इंडियन नामक बुक पुस्तक किसने लिखी? तो राइट आंसर है चित्तरंजन दास ने। अगला क्वेश्चन है, जनरल डायर की हत्या किसने की? तो राइट आंसर है उधम सिंह ने। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है 1921 में। अगला क्वेश्चन है, दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया? तो राइट आंसर है तीन सौ पिचासी किलोमीटर की दूरी तय करके। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग कांड के समय भारत का वायसराय कौन था? तो राइट आंसर है लॉर्ड चेम्सफोर्ड। अगला क्वेश्चन है, किसे लाल कुर्ती के नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर है खुदाई खिदमतगारों को जो लाल कुर्ती के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, 1919 ईस्वी में पंजाब में हुए अत्याचारों के फलस्वरूप किसने ब्रिटिश सरकार से प्राप्त सर की उपाधि लौटा दी थी? तो राइट आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर ने। अगला क्वेश्चन है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी? तो राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू ने लिखी। अगला क्वेश्चन, स्वराज पार्टी की स्थापना कहाँ की गई? तो राइट आंसर है इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन है, इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर है 1932 ईस्वी में महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, 21 अक्टूबर 1943 ईस्वी को स्वतंत्र भारत की आज़ाद हिंद सरकार की घोषणा कहाँ की गई? तो राइट आंसर है सिंगापुर में। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो राइट आंसर है चर्चिल प्रधानमंत्री था उस समय इंग्लैंड का। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो राइट आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी का अधिवेशन कहाँ हुआ? तो राइट आंसर है हरिपुर के अंदर। दोस्तों पूरा इंपॉर्टेंट वीडियो है, हर क्वेश्चन इसके अंदर इंपॉर्टेंट है, आप अगर चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करके रखें ताकि आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, मेरे दो चैनल हैं, Bharat GK study, GK new point, दोनों को ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। दोनों के ऊपर जीके की नई नई वीडियो डेली आती हैं जो भारत के सभी एग्जाम्स के लिए होती हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी में जो ये वीडियो काम आने वाली वीडियो है। दोस्तों, एक स्टूडेंट कम से कम 10 स्टूडेंट्स के साथ में ज़रूर शेयर करे इस वीडियो को, ताकि उनका भी पेपर अच्छा हो सके। हम सभी क्वेश्चन वो लेके आते हैं जो क्वेश्चन पहले के एक बार एग्जाम्स के अंदर रिपीटेड हैं और आगे भी रिपीट होते रहेंगे। तो अगला क्वेश्चन है आपके सामने, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो राइट आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी का अधिवेशन कहाँ हुआ? तो राइट आंसर है हरिपुर के अंदर, हरिपुरा में। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर है भारत सरकार विदेशी राज्यों के बीच संबंध सुधारना। अगला क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा किसने दिया? तो राइट आंसर है महात्मा गांधी ने जो है करो या मरो का नारा दिया था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी के कराची अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की? तो राइट आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। अगला क्वेश्चन है, भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार का क्या कारण था? तो राइट आंसर इसमें इसके सभी सदस्य अंग्रेज थे दोस्तों, इस वजह से साइमन कमीशन का जो बहिष्कार किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस आंदोलन में सरदार पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई? तो राइट आंसर है बारदोली सत्याग्रह में। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव आलेख किसने बनाया? तो राइट आंसर है महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान साबरमती आश्रम किस शहर के निकट था? तो राइट आंसर है अहमदाबाद के निकट। अगला क्वेश्चन है, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर है सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। अगला क्वेश्चन है, किस कांग्रेसी नेता को भारत का महान वृद्ध व्यक्ति कहा जाता है? तो राइट आंसर है दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब व किसके काल में पारित हुआ? तो राइट आंसर इसमें आपका उन्नीस सौ चार ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के टाइम में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सिविल सेवा में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो राइट आंसर है सत्यनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है, हर हरमिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर है ए ओ ह्यूम को। अगला क्वेश्चन है, पहली बार कौन सा भारतीय ब्रिटिश संसद के लिए निर्वाचित हुआ? तो राइट आंसर है दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक कहाँ हुई? तो राइट आंसर है मुंबई के अंदर। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संघ के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। अगला क्वेश्चन है, किसकी गिरफ्तारी के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में नया मोड़ आया? तो राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक में कितने लोगों ने भाग लिया? तो राइट आंसर है बहत्तर लोगों ने भाग लिया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ पाँच के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले। अगला क्वेश्चन है, किस कांग्रेस नेता को नरम दलीय नेता नहीं माना जाता? तो राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक। अगला क्वेश्चन है, बंगाल का विभाजन कब व किस वायसराय ने किया? तो राइट आंसर है 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन ने। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन था? तो राइट आंसर है बदरुद्दीन तैयब जी। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव सर्वप्रथम किस भारतीय ने लड़ा? तो राइट, राइट आंसर है दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कांग्रेस के साथ इंडियन एसोसिएशन का विलय कब हुआ? तो राइट आंसर है अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, a nation in the making नामक पुस्तक किसने लिखी? तो राइट आंसर है सुरेंद्र नाथ टैगोर ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, लैंड होल्डर्स सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर है द्वारकानाथ टैगोर ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के 1905-1917 की अवधि क्या कहलाती है? तो राइट आंसर है उग्रवादी चरण कहलाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो राइट आंसर है डॉक्टर एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर है लाला हरदयाल। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं उसे लेकर रहूंगा, किसका ने कहा था? तो राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक। अगला क्वेश्चन है, मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स का किस वर्ष हुआ? तो राइट आंसर है 1909 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का सर्वग्राह्य नाम क्या है? तो राइट आंसर है मार्ले मिंटो सुधार। अगला क्वेश्चन है, भारत में गरम दलीय कौन थे जो बाद में एक योगी व दार्शनिक बन गए? तो राइट आंसर है अरविंदो घोष। अगला क्वेश्चन है, मैडम भीमकाजी रुस्तम 1909 ईस्वी में पेरिस में कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित करती थी? तो राइट आंसर इसमें आपका पैट्रियट नाम था उसका। अगला क्वेश्चन है, भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो 1906 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, होम रूल आंदोलन का सूत्रपात कब हुआ? तो राइट आंसर इसमें आपका 1916 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भा-, अखिल भारतीय होम रूल आंदोलन की प्रवर्तक कौन थे? तो राइट आंसर है डॉक्टर एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन है, बाल गंगाधर द्वारा आरंभ की गई पत्रिका कौन सी थी? तो राइट आंसर है केसरी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास में 1911 का क्या महत्व है? तो राइट आंसर है राजधानी को कोलकाता से दिल्ली हस्तांतरण करना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अनुशीलन समिति किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है पी के मिश्रा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन कब हुआ? तो राइट आंसर है 1907 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर है सलीमुल्लाह एवं आगा खान ने। अगला क्वेश्चन है, स्वदेशी आंदोलन किस कारण आरंभ हुआ? तो राइट आंसर है बंगाल विभाजन के विरोध में। अगला क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन के विरोध में विद्रोह का संचालन किसने किया? तो राइट आंसर है सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। अगला क्वेश्चन है, लखनऊ समझौता कब हुआ? तो राइट आंसर है 1916 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निष्क्रिय विरोध का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो राइट आंसर है अरविंद घोष ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, 1906 ईस्वी को कांग्रेस कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो राइट आंसर है दादा भाई नौरोजी ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, 1908 ईस्वी को बाल गंगाधर तिलक को कितने वर्ष की जेल हुई? तो राइट आंसर है छः वर्ष की जेल हुई। अगला क्वेश्चन, बंगाल से बिहार का कब पृथक हुआ? तो राइट आंसर है 1912 में। अगला क्वेश्चन है, राजनीति स्वतंत्रता की प्राण वायु है, ये शब्द किसने कहे? तो राइट आंसर है अरविंद घोष ने। अगला क्वेश्चन है, मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब हुआ? तो राइट आंसर है 1908 में। अगला क्वेश्चन है, लॉर्ड हार्डिंग द्वारा बंगाल का विभाजन कब रद्द हुआ? तो राइट आंसर है 1911 में। अगला क्वेश्चन है, 1916 ईस्वी में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य समझौता किसने कराया? तो राइट आंसर है डॉक्टर एनी बेसेंट ने। अगला क्वेश्चन है, अलीपुर बम कांड में अरविंद घोष का बचाव किस वकील ने किया? तो राइट आंसर है इसमें आपका सी आर दास ने। अगला क्वेश्चन है, सूरत अधिवेशन कब हुआ? तो राइट आंसर है 1907 में। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसने कहा? तो राइट आंसर है सरोजनी नायडू ने। अगला क्वेश्चन है, गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसने के द्वारा लिखा गया? तो राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया। अगला क्वेश्चन है, कामा गाटा मारू क्या था? तो राइट आंसर है कनाडा की यात्रा पर निकला जहाज का नाम था कामागाटा मारू। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की शीर्ष गीत वंदे मातरम था? तो राइट आंसर है स्वदेशी आंदोलन का। अगला क्वेश्चन है, अनुशीलन समिति क्या थी? तो राइट आंसर है एक क्रांतिकारी संगठन। अगला क्वेश्चन है, भारत में गर्म दलीय आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? तो राइट आंसर है इसमें आपका बाल गंगाधर तिलक को माना जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत में गणपति उत्सव का शुभारंभ किसने किया? तो राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक ने। अगला क्वेश्चन है, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो आगा खां था। अगला क्वेश्चन है, गदर पार्टी की स्थापना कब हुई? 1913 ईस्वी में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में होम रूल आंदोलन किसने चलाया? तो राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक ने। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सर्वप्रथम कहाँ प्रयुक्त की? तो राइट आंसर है चंपारण में। अगला क्वेश्चन है, सांडर्स की हत्या किसने की? तो राइट आंसर इसमें आपका भगत सिंह ने की थी। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प लिया? तो राइट आंसर है 1940 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कब पारित हुआ? तो राइट आंसर है 1942 में। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के बाद किस राज्य को भारत संघ में सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिला लिया गया? तो राइट आंसर इसमें आपका हैदराबाद को मिला लिया गया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा कब दिया? तो राइट आंसर है 1945 में। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन का शुभारंभ कब हुआ? तो राइट आंसर है उन्नीस सौ बयालीस बीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन क्यों वापस लिया गया? तो राइट आंसर है इसमें आपका चौरी चौरा में हुई हिंसक घटना के कारण। अगला क्वेश्चन है, नदियों द्वारा अपने किनारों पर प्राकृतिक रूप से बनाए गए बांधों को किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर इसमें आपका लेवीज या तटबंध के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अपरदन के सामान्य चक्र में पूर्ण यौवन को कौन सी स्थल आकृति प्रकट करती है? तो राइट आंसर है इसमें आपका अधे कर्तित विसर्प जो है इसका नाम है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, जलोढ़ पंखों का निर्माण कहाँ होता है? तो राइट आंसर है पहाड़ी के तल, तलीय क्षेत्र पर। अगला क्वेश्चन है, नदी के अपरदन से बनी आकृति क्या कहलाती है? तो राइट आंसर है गार्ज कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, आचंदनकार मरुस्थलीय आकृति किस नाम से जानी जाती है? तो राइट आंसर है बरखान के नाम से जानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, लोयस जमाव के क्षेत्र कहाँ मिलते हैं? तो राइट आंसर इसमें आपका उत्तरी चीन में। अगला क्वेश्चन है, लोयस का निर्माण किसमें होता है? तो राइट आंसर है पवनों में निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, लटकती घाटियाँ कहाँ पाई जाती हैं? तो हिमानी क्षेत्र में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, गारा स्थल आकृति कहाँ मिलती है? तो राइट आंसर है मरुस्थलों में मिलती है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सीफ का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो राइट आंसर है पवन से निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है, अंडों की टोकरी की स्थल आकृति किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है ड्रमलिन से संबंधित है संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, हिमोण किसके द्वारा निक्षेपित किए जाते हैं? तो राइट आंसर है इसमें आपका हिमनद द्वारा। अगला क्वेश्चन है, टोम्बोलो की आकृति का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो राइट आंसर है महासागरीय तिरंगों से होता है। अगला क्वेश्चन है, कोपाकबाना पुलिन कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है रियो डी जनेरो में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, आकाशीय स्तंभ किसे कहा जाता है? तो स्टेलेक्राइट को जो है आकाशीय स्तंभ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, वी के आकार की आकृति कौन बनाता है? तो राइट आंसर इसमें आपका नदी बनाती है। अगला क्वेश्चन है, नदी के निक्षेपण से बनी स्थलाकृति क्या कहलाती है? तो राइट आंसर है प्राकृतिक तटबंध कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, किस स्थल आकृति का निर्माण नदी की युवावस्था में होता है? तो राइट आंसर है कार्ज। अगला क्वेश्चन आपके सामने, बहते हुए नदी के पानी द्वारा निर्मित आकृति विहीन मैदानों को किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर है पेनी प्लेन के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, अपरदन के किस कारक द्वारा जूजेन का निर्माण होता है? तो राइट आंसर है पवन द्वारा। अगला क्वेश्चन है, एरिट क्या है? तो राइट आंसर इसमें आपका हिमानी प्रदेशों में कंघी नुमा तेज किनारे वाली नग्न चट्टानों की दीवारें जो है एरिट कहलाती हैं। अगला क्वेश्चन है, युवाला कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है चूना पत्थर प्रदेशों में। आगे क्वेश्चन आपके सामने, गोसिर किस द्वीप का महान गीजर है? तो राइट आंसर है आइसलैंड में। अगला क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा पताली जल का गीजर किस बेसिन में है? तो राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया के वृहद बेसिन में है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, चूना प्रदेशों में पाए जाने वाले कीप के आकार के गर्त को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर है घोल रधर कहा जाता है इन्हें। अगला क्वेश्चन है, खजुराहो का मंदिर कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, हवा महल कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इसमें आपका जयपुर के अंदर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है लखनऊ में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, चेतक घोड़ा किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है राणा प्रताप से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, बीज गणित के क्षेत्र में अपने विशेष योगदान के लिए किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर है भास्कर को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा है? तो वीणा जो है सबसे पुराना वाद्य यंत्र है। अगला क्वेश्चन है, किस वृहत्त मंदिर की आरंभिक कल्पना तथा निर्माण सूर्यवर्मन द्वितीय के राज्यकाल में हुआ? तो राइट आंसर है ओंकार वाट मंदिर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अमरावती बौद्ध स्तूप कहाँ है? तो राइट आंसर है आंध्र प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, सलहर के युद्ध में मुगल सेना को किसने हराया? तो राइट आंसर है शिवाजी ने। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सलहर का युद्ध कब हुआ? तो राइट आंसर है सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, किसे रंगीला बादशाह कहा जाता है? तो राइट आंसर है मोहम्मद शाह को। अगला क्वेश्चन है, भारत का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वितीय का मकबरा कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है रंगून म्यांमार में स्थित है, बर्मा में दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? तो राइट आंसर है आठ बार। अगला क्वेश्चन आपके सामने, नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण कब किया? तो राइट आंसर है सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के समय कितना राजस्व वसूला जाता था? तो राइट आंसर है भू राजस्व का तैंतीस परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने, आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया? तो राइट आंसर है जहां आरा ने। अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने फारसी भाषा में जफरनामा लिखा? तो राइट आंसर है गुरु गोविंद सिंह ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, गुरु नानक का जीवन परिचय किस सिख गुरु ने लिखा? तो राइट आंसर है गुरु अर्जुन देव ने। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब के शासनकाल में बंगाल का नवाब कौन था? तो राइट आंसर है मुर्शिद कुली खां। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी की मृत्यु कब हुई? तो राइट आंसर है बारह अप्रैल सोलह सौ अस्सी को। अगला क्वेश्चन, औरंगजेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण कब कराया? तो राइट आंसर है सोलह सौ उनासी में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सामूगढ़ का युद्ध कब हुआ? तो राइट आंसर है सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर की पत्नी नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? तो मेहरुन निसा था दोस्तों उसका नाम। अगला क्वेश्चन है, हैदर अली मैसूर के शासक कब बने? तो राइट आंसर है सत्रह सौ इकसठ के अंदर। अगला क्वेश्चन है, नादिर शाह कहाँ का शासक था? तो राइट आंसर है ईरान का। अगला क्वेश्चन है, माधवराव नारायण पेशवा कब बने? तो राइट आंसर है सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पथ की नींव कब डाली? तो राइट आंसर है सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस गुरु ने विद्रोही मुगल राजकुमारों की सहायता धन वे मन से की? तो राइट आंसर है गुरु अर्जुन देव ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सैयद बंधुओं का पतन किस के समय में हुआ? तो राइट आंसर है मोहम्मद शाह के समय में। अगला क्वेश्चन है, फर्रुख सियर किसके सहयोग से मुगल बादशाह बना? तो राइट आंसर है सैयद बंधुओं के सहयोग से। अगला क्वेश्चन है, भारत पर आक्रमण करने वाले किस ईरानी शासक को ईरान का नेपोलियन कहा जाता? तो राइट आंसर है नादिर शाह को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? तो राइट आंसर है अवध के शासक। अगला क्वेश्चन है, आदि ग्रंथ का समायोजन किसने किया? तो राइट आंसर है गुरु अर्जुन देव ने। अगला क्वेश्चन है, मराठा राज्य संघ की स्थापना किस पेशवा के समय में हुई? तो राइट आंसर है बालाजी विश्वनाथ के समय में। अगला क्वेश्चन है, मराठों ने सर्वप्रथम किसके अधीन कार्य करके अनुभव प्राप्त किया? तो राइट आंसर है देवगिरी के यादवों के अधीन कार्य करके। अगला क्वेश्चन, गोरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन था? तो राइट आंसर है शिवाजी। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के शासन में पेशवा किसको कहा जाता था? तो राइट आंसर है प्रधानमंत्री को। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की? तो राइट आंसर है अंग्रेजों ने प्रदान की थी। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी और मुगलों के बीच कौन सी संधि हुई? तो राइट आंसर है पुरंदर की संधि हुई थी। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी का राजस्व राजाभिषेक कहाँ हुआ? तो राइट आंसर है रायगढ़ में। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ हुई? तो राइट आंसर है रायगढ़, जो शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी थी। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ? तो राइट आंसर है सत्रह सौ इकसठ में। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का तृतीय युद्ध किस किस के बीच हुआ? तो राइट आंसर है पेशवा बाजीराव सेकंड और अहमद शाह अब्दाली के बीच में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, शिवाजी सबसे अधिक किससे प्रभावित थे? तो राइट आंसर है जीजाबाई से। अगला क्वेश्चन है, अष्टप्रधान परिषद किसके शासनकाल में थी? तो राइट आंसर है शिवाजी के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के संरक्षण एवं राजनीतिक गुरु कौन थे? तो राइट आंसर है दादा जी कोंडदेव। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस मराठा सरकार ने सबसे पहले लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार किया? तो राइट आंसर है पेशवा बाजी का बाजीराव सेकंड। अगला क्वेश्चन है, सरे जमी प्रथा किससे संबंधित है? तो राइट आंसर है मराठा भू राजस्व व्यवस्था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बीजापुर के सुल्तान ने किस सरदार को शिवाजी को जिंदा या मुर्दा पकड़ने के लिए भेजा? तो राइट आंसर है अफजल खान है। अगला क्वेश्चन है, मुगलों की कैद से भागने के बाद शिवाजी किस जेल में थे? तो राइट आंसर है आगरा की जेल में। अगला क्वेश्चन है, ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर है जीवाजी राव सिंधिया ने। अगला क्वेश्चन है, किस इतिहासकार ने पानीपत की लड़ाई को स्वयं देखा? तो राइट आंसर है कांशीराव काशीराज पंडित। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू किसने कहा? तो राइट आंसर है औरंगजेब ने। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी औरंगजेब के दरबार में आगरा कब उपस्थित हुए? तो राइट आंसर है सोलह सौ छियासठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, मराठा शासन को किसने सरल और कारगर बनाया? तो राइट आंसर है बालाजी विश्वनाथ ने। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो कैसा लगा अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।